हेलो हेलो हेलो, नमस्कार नमस्कार, क्या आपको नजर आ रही है आपकी प्यारी प्यारी जग से न्यारी Samapti ma'am. Hi everyone, so today we are here as you can see with one shot lecture of frog. आपको पता है कि nmc के कुछ लेटेस्ट अपडेट्स आई थी बच्चों सिलेबस को लेके, एंड I am sure आप सब उन्हीं उस सिलेबस के साथ में वाकिफ है और बहुत सारे कुछ बहुत सारे तो नहीं, कुछ कुछ चेंजेस हुए हैं। एंड I know कि, um, उसमें एक टॉपिक है जो ये frog का है जो रिसेंटली ऐड हुआ है, बाकी जो डिलीट हुआ है वो तो ठीक है, बट ये जो टॉपिक है बच्चों ये नया ऐड हुआ है। तो आज हम पहली बात तो आप देख सकते हैं आपके बहुत ही खूबसूरत से frog बने हुए हैं। So we are going to discuss and talk about बेटा frog. एक ONE SHOT लेक्चर होने वाला है, कंप्लीटली, कंप्लीटली NCERT based होने वाला है। एंड ऑफ कोर्स ये लेटेस्ट nmc के पैटर्न पर neet 2024 के लिए बेटा बहुत ही इंपॉर्टेंट एक टॉपिक है, तो आज हम इसको डिस्कस करेंगे। Purely, purely NCERT based, it's comparatively बेटा आपने अच्छा ये जो जिस चैप्टर से बिलोंग करता है वो है स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स। और स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स में आप फर्स्ट पार्ट पढ़ते हैं एनिमल टिश्यूज, और एनिमल टिश्यू के साथ में बेटा आपको तीन, अ, कॉकरोच, अर्थवर्म और frog दिया जाता था, पुराने टाइम की मैं बात कर रही हूँ, जिसमें से कॉकरोच आपके, अ, पूछा जाता था। ऑफकोर्स frog हमेशा उसमें से था, उसमें था, लेकिन frog पढ़ाया नहीं गया क्योंकि बेटा frog NEET में आता नहीं था, nmc के सिलेबस में कभी रहता नहीं था। लेकिन अब क्योंकि frog ऐड हुआ है, और let me tell you guys कि अगर आप बेटा कॉकरोच पढ़ चुके हैं और आपने कॉकरोच कभी पढ़ा है तो ये कॉकरोच के कंपैरिजन में बेटा बहुत ही ईजी है और बहुत छोटा है, ठीक है। सो घबराने का नहीं बेटा, बिल्कुल ही मन लगा के बढ़िया तरीके से हम बेटा ONE SHOT इसे कंप्लीट करने वाले हैं। एंड, uh, frog में हम, क्योंकि हम NCERT based ही बेटा चलने वाले हैं, हम पूरा NCERT pattern पर ही इसको कंप्लीट करने वाले हैं। सबसे पहले ना frog की कुछ जनरल बातें NCERT में कही गई है। अच्छा, ये जनरल बातें NCERT का पैराग्राफ मैंने लिखा हुआ है, बट उससे पहले मैं आप लोगों से हेडिंग डालोगे आप क्या बेटा frog, सबसे पहले आप हेडिंग डालो frog. इसके सबसे बेसिक बातों से कुछ बेटा हम शुरुआत करते हैं, बिल्कुल बेसिक बातों से जो हमने एनिमल किंगडम में बेटा पढ़ा है। हमने एनिमल किंगडम में अलग-अलग फाइलम्स पढ़े है ना, हमने अलग-अलग फाइलम्स पढ़े बेटा। हमने फाइलम पॉरीफेरा से शुरू किया, Porifera, Coelenterata, Ctenophora, Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata and Chordata. I hope कुछ बीच में छूटा ना हो, ठीक है। These are the phylums जो हमने डिस्कस किया, बिल्कुल लोअर फाइलम से लेके बेटा बिल्कुल कॉर्डेटा तक हम पहुँचे, फाइलम कॉर्डेट्स। अगर आपको कुछ याद आ रहा हो कि एनिमल किंगडम में ये जो फाइलम कॉर्डेटा है, frog कहीं ना कहीं कॉर्डेटा से ही बिलोंग करता है, लेकिन कॉर्डेटा में बेटा बहुत सारी कैटेगरीज है। कॉर्डेटास में प्रिमिटिव कॉर्डेट्स थे, है ना, प्रोटोकॉर्डेट्स बोलते हैं, फिर you chordates होते हैं जिनमें वर्टिब्रेट्स होते हैं। वर्टिब्रेट्स में फिर बेटा अलग-अलग बहुत सारी कैटेगरी होती है। अगर मैं बात करूं frog की तो frog डेफिनेटली बिलोंग्स टू, मैं इसकी जनरल कुछ बातें कहना चाह रही हूँ बेटा। Frog belongs to which phylum? जो मैंने इतने सारे फाइलम बताए बच्चों, उनमें frog किस फाइलम से बिलोंग करता है बेटा? फाइलम कौन सा है frog का?
फाइलम कौन सा है बेटा frog का? फाइलम है ma'am Chordata, it belongs to the phylum Chordates, ठीक है, कॉर्डेटा। अगर मैं इसके बेटा सब फाइलम की बात करूं, जिन्होंने बेटा एनिमल किंगडम पढ़ रखा है, और अगर आप NEET की तैयारी कर रहे हो तो एनिमल किंगडम तो आपने पढ़ा ही होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है अगेन, तो उन लोगों को तो ये बहुत आसानी से समझ में आ रहा होगा। जिनको बेटा जिन्होंने नहीं पढ़ा है उनको तो मैं बता ही रही हूँ कि ये किस फाइलम से बिलोंग कर रहा है, कॉर्डेटा, और फाइलम के अंडर में मैं कह रही हूँ कि कौन से सब फाइलम से बिलोंग करता है बेटा, it belongs to Vertebrata, it belongs to Vertebrata, Vertebrata, ठीक है। एंड then बेटा अगर मैं बात करूं कि ये कौन सी सुपर क्लास से बिलोंग करता है, देखो ये सारी चीजें मैं इसीलिए बता रही हूं क्योंकि हम एनिमल किंगडम में बेटा जब क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं ना, तो वहां पे हम ये पूरी पूरी क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं बेटा। ये बिल्कुल NCERT में आपके दिया हुआ है एनिमल किंगडम में। कौन सी सुपर क्लास से बिलोंग करता है बेटा? ये सुपर क्लास से बिलोंग करता है टेट्रापोडा। मैं थोड़ा सा कंपैरिजन करने के लिए आप लोगों को बता देती हूँ। जब आप बेटा वर्टिब्रेट्स के अंदर कैटेगरीज पढ़ते हैं तो उसमें आप बहुत सारी वर्टिब्रेटास वो एनिमल्स होते हैं जिनकी नोटोकॉर्ड यूजुअली वर्टिब्रल कॉलम से रिप्लेस हो जाती है। जब आप कॉर्डेट्स बोलते हैं तो उनकी आप बहुत सारी प्रॉपर्टीज बोलते हैं, presence of the notochord, presence of nerve cord, paired pharyngeal gill slits. ये कॉर्डेट्स के आप कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ते हैं। फिर कॉर्डेट्स के अंदर जो वर्टिब्रेट्स में आते हैं उनकी vertebral column is, notochord is replaced by vertebral column. फिर उसके अंदर जब आप बेटा और भी वर्टिब्रेट्स के अंदर भी बेटा और भी बहुत सारी कैटेगरीज आती है जो मैं यहाँ मेंशन नहीं कर रही हूँ क्योंकि वो अभी आपके काम की नहीं है, पर जो आप सुपर क्लास टेट्रापोडा को जिनमें क्लासिफाई करते हो, टेट्रापोडा, ये टेट्रा, टेट्रा मतलब चार, पोडा मतलब अपेंडेज। आप देखोगे इनके बेटा दो फोर लिम्स, दो हाइंड लिम्स अपने भी होते हैं, दो हाथ और दो पैर, टेट्रापोडा, ठीक है, समझ पा रहे हो बेटा, टेट्रापोडा बोलते हैं। और एक होती है सुपर क्लास पाइसेस, जिससे आपकी मछली जल की रानी, जीवन उसका पानी, वो बिलोंग करती है। सो एक सुपर क्लास होती है बेटा पाइसेस जिसलिए जिसमें मछलियां होती है। एक सुपर क्लास होती है बेटा टेट्रापोडा, आपको ये फोर पेयर, आपको फोर अपेंडेजेस आपको दिख रहे हैं, that is by tetra. इसमें बिलोंग करती हैं आपकी एम्फीबियंस, frog, इसमें बिलोंग करते हैं रेप्टिलियंस यानी कि सपोले यानी कि स्नेक्स, इसमें होते हैं बेटा आपके एव्स और इसमें होती है mammals. These are the four class under the Tetrapoda. तो Tetrapoda is a super class और इस सुपर क्लास के नीचे आता है बेटा क्लास, इस सुपर क्लास के नीचे आता है बेटा क्लास तो आपका जो frog होता है वो किस क्लास से बिलोंग करता है? वो इस क्लास से बिलोंग करता है, एम्फीबिया। ये बिल्कुल वो बेसिक बातें हैं जो हमें बेटा एनिमल किंगडम में भी पढ़ाई जाती है और हमें इसको शुरू करने से पहले भी, आई एम सो सॉरी, इसको शुरू करने से पहले भी बेटा हमें ये चीज पता होनी चाहिए। So phylum Chordata, subphylum Vertebrata, super class Tetrapoda, class, class Amphibia. जब मैं एम्फीबिया की बात करती हूँ तो मुझे इन भाई साहब की कुछ बेसिक बातें एम्फीबिया से ही पता चल जाती है, ठीक है। अच्छा, मोस्ट कॉमनली पाया जाने वाला frog इंडिया में कौन सा होता है बेटा? Rana tigrina. The most commonly found species मैं लिखना चाहूंगी, मैं इसकी ना बेटा ये कुछ जनरल बातें कर रही हूं, मैं frog की कुछ जनरल बातें कर रही हूं, मैं कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स की बात कर रही हूं बेटा। फिर तो हम इसकी मॉर्फोलॉजी, फिर तो हम बेटा इसकी एनाटॉमी में अंदर जाएंगे। फिलहाल मैं इसकी कुछ जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में डिस्कस करना चाह रही हूं, ठीक है। अगर मैं frog की बात करूं, क्योंकि वो बेटा ये क्लास है और ये फाइलम है, इसमें कभी कंफ्यूजन मत होना। And this entire thing is very important, this entire thing is very important. Chordata है, एम्फीबियंस है, एम्फीबियंस है मैम, तो आप देखोगे बेटा आगे कि ये एम्फी का मतलब होता है बोथ, डुअल और बिया मतलब bio मतलब डुअल लाइफ। ये भाई साहब जो पानी में भी रह सकते हैं और धरती पे भी रह सकते हैं, आप देखोगे, ठीक है। और ऐसे ही तो बेटा इवोल्यूशन में पढ़ाया जाता है कि एम्फीबियन से आगे जाके रेप्टाइल्स बने, जो ट्रू लैंड वर्टिब्रेट्स थे, जो ट्रू लैंड वर्टिब्रेट्स थे, क्योंकि आप इन दोनों के बीच में देखोगे कि ये पानी और धरती दोनों में रहते थे। इसी तरीके से ट्रांजिशन होता है कि पानी से धरती में आते आते फिर बेटा कंप्लीटली टेरेस्ट्रियल एनिमल्स आते हैं। खैर ये टेरेस्ट्रियल भी होते हैं और पानी में भी रहते हैं, ये हम लिखेंगे। और जो सबसे कॉमनली पाया जाने वाला, जिसकी स्टडी हमें करनी है इंडिया में कॉमनली पाया जाने वाला जो frog है बेटा, that is Rana tigrina, ठीक है। The most, the most common species of frog found in India, found in India is बेटा राना टिग्रीना, राना टिग्रीना। जैसा कि मैंने कहा, क्योंकि ये एम्फीबिया है, भाई साहब क्या है, एम्फीबिया है। Since frog is an amphibian, so it has a dual life.
एम्फी का मतलब होता है डुअल, ये आया बायोस यानी कि life, can live both on land as well as पानी, एज वेल एज वाटर। और वाटर में भी बेटा आपको ध्यान रखना है, ये फ्रेश वाटर में रहते हैं कंप्लीटली। NCERT में ये बहुत क्लियरली दिया हुआ है कि ये फ्रेश वाटर में रहते हैं, समुद्र में नहीं रहते, मरीन में नहीं रहते, फ्रेश वाटर में। इनको बेटा क्यूटेनियस रेस्पिरेशन करनी होती है, आगे मैं बताऊँगी आपको, स्किन के थ्रू इनको रेस्पिरेशन करनी होती है। डिसॉल्व ऑक्सीजन को पानी में से लेना होता है, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन। ये फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, मरीन वाटर में नहीं पाए जाते। मैं आप लोग को एक चीज और बता दूँ बेटा, बहुत ही ध्यान से ये चैप्टर, ये टॉपिक को आप लोग पढ़ना, ठीक है। आपके सारे जितने भी क्वेश्चंस बेटा पॉसिबिलिटी होगी बनने की, यहीं से कवर हो जाएगी। इसको बहुत अच्छे से पढ़ो क्योंकि नया ऐड हुआ है तो बहुत ज्यादा आपके रेडार में रहेगा क्वेश्चन आने के, तो बिल्कुल लाइटली नहीं लेने का। आसान टॉपिक है बट लाइटली नहीं लेने का, ठीक है। आसान है तो उसको और अच्छी तरीके से पढ़ो कि एक भी क्वेश्चन गलत ना हो, ठीक है। तो हो गया बेटा, पानी में भी रह रहे हैं, फ्रेश वाटर में, धरती पे भी रह रहे हैं, डुअल लाइफ है एम्फीबियंस की। और कुछ अगर मैं जनरल बातें बेटा frog के बारे में कहूं तो frog जो होते हैं, जो हम एम्फीबिया पढ़ते वक्त में बताते भी है बेटा कि जो frog होते हैं वो कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स होते हैं। कोल्ड ब्लडेड जिसको हम पोइकिलोथर्मस भी बोल सकते हैं, जैसे हम है बेटा, हम वार्म ब्लडेड है, हम होमियोथर्मल हैं। होमियोथर्मल एनिमल्स और पोइकिलोथर्मस, पोइकिलो यानी कोल्ड ब्लडेड में क्या अंतर होता है भैया? बाहर का जो टेम्परेचर है उसके अकॉर्डिंग अगर टेम्परेचर चेंज हो रहा है तो ऐसे एनिमल्स कोल्ड ब्लडेड होते हैं, जैसा कि frog के केस में भाई सर्वाइव करना है तो उन, उनकी, क्योंकि आप उनको पोइकिलोथर्मस बोल रहे हो, so according to the external environment their temperature keeps on changing. But हमारे केस में ऐसा नहीं होता, हम लोग वार्म ब्लडेड एनिमल्स हैं। एव्स भी बेटा वार्म ब्लडेड होते हैं, आ, उनको अपना बॉडी टेम्परेचर फिक्स रखना होता है। Their body temperature is fix only, it does not change with the outer temperature, outer environment. ऐसे एनिमल्स होते हैं वार्म ब्लडेड। एव्स और मैमल्स वार्म ब्लडेड होती हैं, वेराज जब आप रेप्टाइल्स को देखोगे, एम्फीबियंस को देखोगे, इनफैक्ट मछली जल की रानी यानी कि फिश को देखोगे, ये तीनों कोल्ड ब्लडेड होते हैं, which means their temperature changes according to the outer temperature. In fact बेटा frog यूजुअली आपको दिखेगा उनका, जो आपको भर भर के frog बेटा जिस सीजन में देखने को मिलते हैं, that is a rainy season, भर भर के आपको बेटा frog दिखेंगे। बट एक्सट्रीम विंटर्स के दौरान या एक्सट्रीम समर सीजन के दौरान आपको frog नजर नहीं आएगा, ठीक है।
पहले तो बोलते थे बारिश होती है तो frog गिर रहे हैं, है ना, ऐसा कहानी सुनी है? ऐसी कहानी है मैंने ही सुनी है बेटा, इतनी बेकार कहानी। बट एनीवे, frog जो होते हैं बेटा एक्सट्रीम समर में, अब उनको सरवाइव तो करना है बेटा, एक्सट्रीम विंटर सीजन में भी सरवाइव करना है भाई, बाहर का टेम्परेचर इतना अगर फ्लक्चुएट करेगा तो वो क्या करते हैं बेटा, वो डीप बरोज में जाके चले जाते हैं शेल्टर लेने के लिए। शेल्टर लेने के लिए वो डीप बरोज के अंदर जाके अपना जो विंटर का पीक सीजन है या समर का जो सीजन है उसको व्यतीत करते हैं। इसे बोलते हैं स्लीप में जाना, जो आप में से कई लोग बेटा I think all season में जा सकते हैं, ठीक है। All season you can go to hibernation and aestivation, that is your favourite बेटा पास टाइम। बट ऐसा अभी नहीं करने का है बेटा, अभी तो जागो मोहन जागो, क्योंकि NEET एग्जाम आपका बिल्कुल पास है। विंटर स्लीप को बोला जाता है हाइबरनेशन और समर स्लीप को बोला जाता है एस्टिवेशन। तो डीप बरोज में बेटा ये जा, चले जाते हैं शेल्टर लेने के लिए during the peak season, and of course they are poikilothermal. तो मैं यहां पे लिख देती हूं, frog जो होते हैं, frog जो होते हैं ये होते हैं बेटा पोइकिलोथर्म, पोइकिलोथर्म और कोल्ड ब्लडेड, और कोल्ड ब्लडेड। इसका क्या मतलब है बच्चों? They do not have a constant, they do not have a constant body temperature, they do not have a constant body temperature and it changes, and it changes with the change in the environment, with the change in the environment, ठीक है, it changes with the change in environment. जैसा कि मैंने आपको बोला कि ड्यूरिंग बहुत ज्यादा बेटा ये जो, अ, रेनी सीजन में तो बाहर आते हैं, ब्रीडिंग भी करते हैं, बट ड्यूरिंग पीक, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा ये, ड्यूरिंग पीक समर्स और विंटर्स, और winters they usually, they usually go inside the deep burrows, the deep burrows. वैसे तो ये मैक्सिमम जनरल बातें NCERT में दी हुई, दी हुई, दी भी हुई है, मैं आपको स्टार्टिंग का पैराग्राफ अभी NCERT का दिखाऊंगी। Deep burrows for shelter, shelter लेने के लिए बेटा समर स्लीप और विंटर स्लीप में आप लोग बहुत गलतियां करते हो, चाहे आपको कितना भी वार्न किया जाए कि बेटा इसमें आप लोग गलती करते हो तो गलती करना मत। एक है aestivation, this is your summer sleep, और एक है बेटा हाइबरनेशन जिसे बोलते हैं winter sleep. This is your summer sleep and this is बेटा your winter sleep. ठीक है जी, yes, done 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 done. इसके नोट्स बेटा आपको बनाने ना तो आप पॉज करके इसके नोट्स बनाना, ठीक है। एक बार मैं NCERT का, अच्छा एक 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 पॉइंट मैं और आपको बता देती हूँ, फिर हम NCERT का ये जो आ, इसकी जनरल बातें की हुई है ना उसके बारे में मैं NCERT से आपको रीड कराती हूँ। अच्छा, ये आपने कभी अगर ऑब्जर्व किया हो तो आप देखोगे कि अगर ये ग्रास के ऊपर कभी आपको, कभी आपको ग्रास के ऊपर ये दिखे या कभी लैंड पे कभी आपको दिखे, तो ये यूजुअली क्या करते हैं ना, अपने आप को बचाने के लिए, प्रोटेक्शन के लिए भी, एंड ऑफ कोर्स बेटा प्रीडेशन के लिए भी। प्रोटेक्शन मतलब अपने आप को प्रीडेट होने से, किसी और से अपने आप को बचाना, this is your protection. And predation करने का मतलब होता है कि वो जैसे वो इंसेक्ट खाते हैं, आप देखोगे कि वो इंसेक्ट को खाते हैं, ठीक है, तो हमारी कहीं ना कहीं ये मदद भी कर रहे होते हैं क्योंकि इंसेक्ट को बेटा खा लेंगे, हमारी क्रॉप्स को कहीं ना कहीं बचा रहे होते हैं। ये इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस में आगे दिया भी हुआ है। तो ये बेटा अपने आप को कभी-कभी बचाने के लिए जो NCERT में दिया हुआ है, आप देखोगे कि ग्रास में है तो ग्रास का कलर ले लिया, या लैंड पे है तो उसके अकॉर्डिंग इनका कलर चेंज हो गया। इसे बोलते हैं प्रोटेक्टिव मिमिक्री, इसे बोलते हैं प्रोटेक्टिव मिमिक्री। ये किस तरीके की प्रोटेक्टिव मिमिक्री है कि भैया चेंज कलर, अपना कलर चेंज करके इन्होंने एक तरीके से बेटा ऑफकोर्स अपने आप को भी बचाया, प्रीडेशन में भी ये इनको हेल्प करता है क्योंकि कोई इनको देख ही नहीं पाएगा, जैसा देश वैसा भेष कर लिया इन्होंने। So this is camouflage, the change in colour, and this change in colour, the camouflage that they do is going to help them कि वो अपने आप को बचा पाए प्रीडेशन होने से, और बेटा ये प्रीडेशन कर पाए दूसरी जिनको, जिनको इन्हें खाना है उनको इजीली खा पाए क्योंकि किसी को पता ही नहीं चलेगा कि ये है भी या नहीं। तो change in colour is camouflage, and this type of बेटा colour changing, this is a type of protective mimicry that you see in case of frog. ये भी दिया हुआ है, NCERT के इंट्रोडक्शन में, तो आप लिखो कि often, often a frog if found in grass or land changes its color, changes its color to where they are present, to where they are present, to where they are present and इसको प्रेजेंट के बगल में लिखो camouflage, camouflage, to where they are present camouflage, and this type of protective coloration, protective क्यों बोला, अपने आप को बचा भी सकते हैं शिकार होने से। This type of protective coloration in them is known as protective mimicry, is known as protective mimicry. क्या मेरी बात सभी लोगों को समझ में आ गई बच्चों? क्या मेरी बात समझ में आ गई बेटा सभी को? Yes everyone, right, yes everyone. एक बारी बेटा इसी चीज को ना थोड़ा NCERT से रीड करके एक बारी देखते हैं कि जनरल फीचर्स में क्या कहती है NCERT. इसके बाद बेटा हम क्या करेंगे ना, NCERT रीड करने के बाद हम क्या करेंगे, मॉर्फोलॉजी से स्टार्ट करेंगे। देखो NCERT क्या कहती है, NCERT क्या कहती है, It can live on both land as well as in fresh water and it belongs to the class, class Amphibia, phylum Chordata. हमने फाइलम कॉर्डेटा पढ़ा, सब फाइलम वर्टिब्रेटा पढ़ा, सुपर क्लास टेट्रापोडा पढ़ा, क्लास आपका एम्फीबिया पढ़ा। Everything is of NCERT, nothing is out of NCERT. Animal kingdom में देते हैं। The most common species of frog found in India is बेटा Rana tigrina. They do not have a constant body temperature. Their body temperature varies with the temperature of the environment and such animals are called as cold-blooded or poikilotherms. हमने cold-blooded लिखा है ना word, हाँ लिखा है, cold-blooded और poikilotherms. You might have also noticed changes in the color of frog while they are on grasses or on dry land. Land पे है या grass पे है तो कभी-कभी वो color change करते हैं। They have the ability to change the color and hide them from their enemies. This is called as camouflage. सिर्फ हाइड करने के काम में नहीं आ रहा, छुप के तो बेटा शिकार भी कर सकता है, वो छुप के शिकार भी कर सकता है, बच भी सकता है। And this type of protective coloration is called as mimicry, जो आपको इनमें दिखती है। You may also know that the frogs are not seen during the peak summer and winter season. आपको पीक समर और विंटर में कभी आपको राना टिग्रीना भाई साहब नजर नहीं आएँगे, because this is the period they take shelter in deep burrows which protect them from extreme heat and extreme cold. This is called as summer sleep, जिसे एस्टिवेशन बोलते हैं, and winter sleep, जिसे हाइबरनेशन बोलते हैं। These are the general बातें which are given about Rana tigrina भाई साहब। And now बेटा, how we are going to progress in this topic is, हम सबसे पहले, आ, आपको बता देते हैं कि हमें कैसे करके पढ़ना है। हम बेटा frog की सबसे पहले, जैसे हम कॉकरोच में भी पढ़ते थे, हम सबसे पहले उसकी मॉर्फोलॉजी पढ़ते थे, आपको याद होगा।
हम सबसे पहले बेटा उसकी मॉर्फोलॉजी पढ़ते थे और फिर हम उसकी एनाटॉमी पढ़ते थे। और एनाटॉमी में जितने भी बेटा आपके सिस्टम्स दिए हुए हैं जो आगे मैं आपको डिस्कस करूंगी, डाइजेस्टिव सिस्टम, रेस्पिरेशन के लिए क्या है, सर्कुलेशन के लिए क्या है, excretion, reproductive system, nervous system, endocrine system, sensory structures, ये सारी चीजें हम एनाटॉमी में बेटा वन बाय वन डिस्कस करेंगे। पहले हम इसकी बेटा क्या डिस्कस करने वाले हैं, मॉर्फोलॉजी। अगेन मॉर्फोलॉजी डायग्राम अगर देख लोगे तो डायग्राम से ही बेटा आपको मैक्सिमम चीजें समझ में आ जाएंगी अगर आप इस डायग्राम को बहुत ध्यान से एक बार ऑब्जर्व करो। ऐसा ही कुछ डायग्राम आपकी NCERT में भी frog के लिए दिया हुआ है बेटा। वन बाय वन डिस्कस करते हैं, फिर हम पॉइंट वाइज इसको लिख लेंगे। कुछ कुछ फ्लो चार्ट्स तो मैं लेके आई हूँ ताकि हमारा थोड़ा टाइम सेव हो जाए बेटा लिखने वाले पार्ट में, है ना, समझने में ज्यादा टाइम हमारा यूटिलाइज हो, तो कुछ पॉइंट्स हम लिख के लेके भी आए हैं। अगर आप इसकी बॉडी को ऑब्जर्व करोगे frog की, तो frog की body is divisible into two parts. एक होता है इसका हेड, और ये जो पार्ट आपको दिख रहा है ना बेटा, ये जो इसका मोटा सा ये पार्ट दिख रहा है, इसे बोलते हैं इसका ट्रंक एरिया। ये इसका ट्रंक एरिया होता है और ये इसका सर होता है। इसके पास गर्दन नहीं होती और ना ही इसके पास टेल होती है। अ गर्दन and a tail is absent, a neck and a tail is absent. Body is divisible into two parts, one is head and another one is trunk. इसके अलावा बेटा आपको दिख रही हैं आंखें, इनके पास होती हैं सिंपल आईज, कोई कंपाउंड आईज नहीं होती, सिंगल यूनिट है, ऐसे नहीं है ओमेटिडिया जैसे आपने कॉकरोच में पढ़े हैं 2000 हेक्सागोनल स्ट्रक्चर, ऐसे यूनिट से नहीं बनी होती है, इनके पास होती है सिंपल आईज। और अगर आपने कभी frog को बहुत नजदीक से ऑब्जर्व किया हो, इसकी आंखें बल्ज्ड आउट होती है, बाहर की तरफ बल्ज आपको एक दिखता है, उभार दिखता है, बल्ज्ड आउट आईज होती हैं। तो यहाँ पे आपको इसका बल्ज भी नजर आ रहा होगा। और मैं आगे आपको सेंसरी स्ट्रक्चर बताऊंगी भी, तो ऑफकोर्स आईज जो होती है विजन के काम में आती है, और आई जो होती है आपके ऑर्बिट के अंदर प्रेजेंट होती है। अपने भी बेटा आईज जो होती है ऑर्बिट के अंदर ही प्रेजेंट होती है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, मॉर्फोलॉजी में। अच्छा, इनका रंग रूप कैसा है बेटा? रंग रूप तो देखो इनका, तो अगर आप इनको देखोगे तो इनकी बॉडी का जो डॉर्सल सरफेस है, यानी ये ये ऑलिव ग्रीन होता है विद सम पैचेस, इनके ऊपर कुछ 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 बेटा पैटर्न्स और पैचेस आपको दिखेंगे, है ना। ये पैचेस आपको दिख रहे हैं बेटा, डार्क पैचेस आपको दिख रहे हैं, ऑलिव ग्रीन कलर का इनका डॉर्सल सरफेस है। और इनका जो वेंट्रल साइड होता है ये बेटा ऐसे पैचेस नहीं होते, रफ प्लेन होता है, पेल येलो कलर का होता है इनका वेंट्रल साइड। आंख की बात कर ली, आ, आपको एक्सटर्नल नेयर्स, एक्सटर्नल नॉस्ट्रल्स हमारी हमारे भी होते हैं बेटा, इनके भी एक्सटर्नल नॉस्ट्रल्स होते हैं। यहाँ से एयर अंदर जाती है, आपको आगे मैं बताऊंगी बकोफेरिंग्स के अंदर जाती है, फिर लंग्स के अंदर जाती है, वो हम आगे पढ़ेंगे। एक्सटर्नल नॉस्ट्रल्स आपको दिख रहा है, इनका माउथ आपको दिख रहा है। एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर बेटा uh, जो आपने याद रखना है, that is बेटा टिम्पैनम।
देखो अपने केस में क्योंकि ये हमसे डिफर कर रहा है, जब हम मैमल्स की प्रॉपर्टीज आपको एनिमल किंगडम में पढ़ाते हैं तो हम बताते हैं कि मैमल्स का एक यूनिक फीचर है, presence of this external ear, this is called as this tympanic हमारी जो ये एक्सटर्नल ईयर पिन्ना होती है, ईयर पिन्ना, हमारी जो ईयर पिन्ना होती है ये हमारा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है मैमल्स का। आपने कभी किसी चिड़िया के देखे होंगे ऐसे कान? या बेटा इसकी इमेजिन करो, इमेजिन करते ही हंसी आएगी। कोई कबूतर बैठा है तुम्हारे सामने, उसके कान ऐसे नजर आ रहे हैं, हंसी, इट इज सो फनी। उनके पास ऐसा ईयर पिन्ना होता ही नहीं है। इनके पास भी ऐसा कोई ईयर पिन्ना नहीं है बेटा, ना ही इनके पास हमारी जैसी ईयर कैनाल होती है। इनकी आईज के जस्ट पास बेटा, दोनों आंखों के पास में ही फोल्ड ऑफ स्किन होती है जिसे आप बोलते हैं tympanum. This tympanum only represents their external ear. होता तो इनके पास भी मिडल ईयर है, होता तो इनके पास भी, अ, इंटरनल ईयर है जो बैलेंसिंग के काम में आता है, जैसे हमारे काम में आता है। हाँ, मिडल ईयर और हमारे मिडल ईयर में फर्क है, बट इतना NCERT डिटेल में नहीं कहती है। NCERT जो चीज कहती है वो ये कहती है कि they don't have this thing बेटा, ear pinna, they don't have it, they just have a fold of skin just close to their eye, और ऑफ कोर्स दोनों आ-, आंखों के पास, and this represents their tympanum. यही बेटा साउंड वाइब्रेशंस को कलेक्ट करेगा, जैसे हमारे केस में हमारा ईयर पिन्ना करता है। ये बात समझ में आ गई बेटा? यस। अब आपको इनके हाथ और पैर नजर आ रहे हैं बेटा, अगर आप इनको देखो तो आपको खुद ही नजर आएगा। फोर लिम्ब, अच्छा जो फीमेल FROG होती है वो कंपेरेटिवली बड़ी होती है और जो मेल FROG होता है वो कंपेरेटिवली छोटा होता है। और आप ना सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म इनमें देखते हैं। सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म का क्या बेटा, सारे पॉइंट्स मैं लिखवाऊंगी, आप सुनने पे ज्यादा फोकस करना, मैं सारे पॉइंट्स लिखवाऊंगी। जब मैं वापस से लिखूंगी तो वापस से आपका रिवीजन होगा। तो ज्यादा फोकस रटने पे लिखने पे नहीं बेटा, ज्यादा फोकस यहाँ पे लिखो, यहाँ पे समझो। Everything I will make sure कि आप लिख के जाओ, नोट्स में हो, बट सुनने पे ज्यादा फोकस करना, ठीक है। अगर आप बेटा इनके हाथ और पैर देखो, fore limb and hind limb, दो और दो चार, टेट्रापोडा, ठीक है। तो आप इनके हाइंड लिम्ब को देखो बेटा, इनके हाइंड लिम्ब ज्यादा तगड़े होते हैं, मस्क्यूलर ज्यादा होते हैं हाइंड लिम्ब। आगे आप जब देखोगे तो आप देखो पढ़ोगे चैप्टर के एकदम लास्ट में दिया हुआ है कि हाइंड लिम्ब को कई लोग खाने के काम में भी लेके आते हैं क्योंकि इतने मस्क्यूलर होते हैं। So they are being of course eaten by man. तो इंसान तो बेटा किसी चीज को नहीं छोड़ेगा, तो इसके तो मस्क्यूलर टांगे हैं, इसको खाया भी जाता है। So that is hind limb and fore limb. Females जो होती है, अच्छा मैं सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म की बात कर रही थी, फीमेल जो होती है कंपेरेटिवली बड़ी होती है और मेल जो होता है कंपेरेटिवली थोड़ा छोटा होता है। इसके अलावा भी आप एक मेल FROG को फीमेल FROG से डिफरेंशिएट कर सकते हैं। आप एक मेल FROG अलग से देखेंगे और फीमेल FROG अलग से होता है बेटा, दोनों के बीच में सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म है। अर्थवर्म के केस में क्या होता है, एक ही अर्थवर्म को काटोगे अगर तो उसी के अंदर टेस्टिस मिलते हैं, उसी के अंदर ओवरी मिलते हैं। They are called bisexual.
एक ही के अंदर male reproductive system, female reproductive system, male और फीमेल अलग अलग का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है अर्थवर्म के लिए। There is no sexual dimorphism. But frog के केस में मेल FROG भाई साहब अलग, फीमेल FROG अलग। कॉकरोच भी वैसा ही होता है, फीमेल कॉकरोच अलग, मेल कॉकरोच अलग। लेकिन कैसे देख के पता चलेगा? साइज तो बेटा जब तुम कंपेयर करोगे तब पता चलेगा। उसके अलावा भी कुछ फीचर्स होते हैं जो मैं वन बाय वन बताती हूँ। पहले जितना बताया उतना मैं लिखा दूं, ठीक है। कुछ कुछ चीजें बेटा देखो मैंने फ्लो चार्ट बनाया ताकि हमारा टाइम सेव हो जाए। ये चीज तो हम ऑलरेडी लिख चुके हैं। The most common species of frog found in India, that is बेटा राना टिग्रीना। राना टिग्रीना, ये हम मॉर्फोलॉजी में बेटा पॉइंट्स लिख रहे हैं। फ्लो चार्ट के फॉर्म में ही लिखना है ना, फ्लो चार्ट के फॉर्म में ही लिखना। राना टिग्रीना हो गई बेटा। बॉडी is divisible into बेटा क्या मैंने बताया आपको, हेड एंड ट्रंक। और वो पॉइंट भी ऐड कर लो जो NCERT ने कहा है कि यार neck and tail is absent, neck and tail is absent, neck और टेल इनमें कतई नहीं होता, नेक और टेल इसमें कतई नहीं होता। अबव माउथ, मुंह के ऊपर एक्सटर्नल नॉस्ट्रल्स प्रेजेंट है, एक्सटर्नल नेयर्स। जस्ट देखो बेटा यहाँ पे ये इनका मुंह है, मुंह के जस्ट ऊपर इनके पास क्या है, एक्सटर्नल नेयर्स, नेयर्स मतलब external nostrils, external nostrils above mouth, external paired, paired external nares और नॉस्ट्रिल्स प्रेजेंट, ठीक है। मेम्ब्रेनस टिम्पैनम, ये तो मैं आपको बता ही चुकी हूं, मेम्ब्रेनस टिम्पैनम नियर आंखें, नियर आई, और इसका काम है collect the sound vibration, collect sound vibrations. और यही है बेटा जो तुम्हारा इनके केस में एक्सटर्नल ईयर को रिप्रेजेंट कर रहा है, यही एक्सटर्नल ईयर को रिप्रेजेंट कर रहा है। इनके पास कोई आपके ईयर पिन्ना नाम की चीज, ईयर केनाल नाम की चीज है नहीं। आपको मैंने बताया इनके पास लिम्स में फोर लिम्ब है, हाइंड लिम्ब है। एक तो मैंने आपको बता दिया बेटा हाइंड लिम्ब ज्यादा मस्कुलर होते हैं as compare to fore limb. इसके अलावा भी बेटा कुछ डिफरेंसेस है। आप जब भी नोट्स बनाओगे आप पॉज करके नोट्स बना लेना बेटा, ठीक है। नेक्स्ट मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहती हूँ, आप इनके फोर लिम्ब को बेटा, फोर आर्म या फोर लिम्ब को जरा ऑब्जर्व करो। इसके पास सिर्फ चार ही उंगलियां हैं, चार ही डिजिट्स है, डिजिट्स मतलब उंगलियां, ठीक है। और जो इसका हाइंड लेग है या हाइंड लिम्ब है या फुट जहां आपको नजर आ रहा है, इसमें बेटा एक दो तीन चार पांच, पांच डिजिट्स आपके हाइंड लेग के लिए, और फोर लिम्ब के लिए बेटा पाँच बोला ना मैंने इसमें, पाँच बेटा, और फोर के केस में बेटा चार, four limb four, four four, four limb, ठीक है। और हाइंड लेग के लिए पाँच डिजिट्स, तो आगे इनके पास चार, पीछे इनके पास पाँच डिजिट्स होते हैं। Very very important. Male female के लिए कुछ अलग नहीं है, सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म तो मैं आगे बताऊँगी, ये दोनों के लिए यही सेम मामला है बेटा कि आगे चार और पीछे पाँच, सिर्फ पीछे पाँच नहीं होते। आपने कभी अगर ऑब्जर्व किया हो कुछ ऐसे बेटा वो आते हैं ना, या फिर किसके केस में बताऊँ, ठीक है, इनकी जो हाइंड लेग होते हैं ना बेटा, हाइंड लिम्ब, हाइंड लिम्ब में जो डिजिट्स होती हैं वो वेब्ड होती हैं, ऐसा लग रहा है उनमें जाल लगा हुआ है। अगर आप इनके हाइंड लेग को ऑब्जर्व करोगे, अगर आप इनके हाइंड लेग को ऑब्जर्व पाँच बनाए ना, तो ये वेब्ड होती है, ऐसे वेब्ड, इनमें ऐसा लग रहा है जाल बना हुआ है, these are webbed, लेकिन इनकी जो फोर लिम्ब होती है उनमें कोई ऐसी वेबिंग नहीं होती। तो चार और पाँच, और पीछे बेटा वेबिंग होती है, पीछे की टांग जो होती है ज्यादा मस्कुलर होती है, ये दोनों के लिए कॉमन है। तो ये पॉइंट सबसे पहले तो बेटा हम लिखते हैं, सबसे पहले तो यही वाला पॉइंट हम लिखते हैं कि fore limb have four digits, digits मतलब उंगलियाँ, finger, and hind limb more muscular, more muscular and has five digits. इसके पास पाँच डिजिट्स होती हैं, ठीक है। Digits are also webbed, digits are also webbed, इनकी डिजिट जो होती है वेब्ड भी होती है, ठीक है, इनकी डिजिट जो होती है बेटा वेब्ड भी होती है। और ये चीज मैंने आपको डायग्राम में दिखा दिया। हेड में बेटा इनके पास क्या होता है, हैज सिंपल आईज। हालाँकि मैं आई के बारे में बेटा आगे भी आपको बताऊँगी जब मैं सेंसरी स्ट्रक्चर बता-, बताऊँगी। सिंपल आई इनसाइड ऑर्बिट, बस that's all, ठीक है। बॉडी का कलर मैं नेक्स्ट पेज में लिखा दे रही हूँ कि इनकी बॉडी का कलर क्या होता है, आप इसको पॉज करके नोट कर लो, ठीक है। बॉडी का कलर इनका कैसा होता है बच्चों, yes, their body is olive green, olive green in color dorsally, dorsal side पे with dark patches, whereas, whereas ventrally it is pale yellow, whereas ventrally it is pale yellow. एक चीज और मेरे प्यारे प्यारे जग से न्यारे बच्चों, कभी किसी ने frog के ऊपर बेटा पैर दिया है? गलती से तो दिया होगा यार। जैसे हम लोग अगर कभी-कभी अपने गांव विजिट करते थे तो बहुत कॉमनली हमने रेनी सीजन में हमें frog देखने को मिलते थे। अगर आपने कभी frog के ऊपर गलती से पैर दिया है या कभी आप इतने शौकीन रहे हो, पहले तो frog पे एक्सपेरिमेंट भी होते थे, खैर बहुत पहले की मैं बात कर रही हूँ, मैंने भी कभी frog पे एक्सपेरिमेंट किया नहीं है, लेकिन, अ, कॉकरोच पे मैंने किया है, अर्थवर्म पे मैंने किया है, माइस पे मैंने किया है। लेकिन frog को अगर आप हाथ से कभी पकड़ोगे, उनकी स्किन बहुत ही मॉइस्ट होती है, बहुत ही पच करके आवाज आएगी अगर कभी गलती से आपका पैर पड़ गया। जानबूझ के आप बेटा पच करके नहीं देखना है कि एक बार पच करके देखता हूं, ऐसे नहीं करना है, पर अगर आप उसको टच करोगे तो उसकी स्किन होती है बहुत ही ज्यादा, अ, मॉइस्ट, मॉइस्ट होती है और म्यूकस होता है उनकी स्किन के ऊपर। और मॉइस्ट होना जरूरी भी है बेटा, अगर मॉइस्ट नहीं होगी तो वो क्यूटेनियस रेस्पिरेशन नहीं कर पाएगी। क्यूटेनियस मतलब स्किन के थ्रू रेस्पिरेशन करने के लिए, उसको करने के लिए बेटा उनकी स्किन को होना पड़ता है मॉइस्ट। तो उनकी स्किन बहुत ही गीली गीली होती है बेटा। गीली मतलब आप कंपेयर करो ना लिजर्ड से। अब लिजर्ड को तो बेटा क्या ही तुमने पकड़ा होगा कभी, अगर तुमने, अब लिजर्ड का नाम लेते हैं आगे लोगों की बेटा बैंड बज जाएगी और देखेंगे आसपास लिजर्ड। कई लोगों को सच में बहुत ही ज्यादा डर लगता है लिजर्ड से। खैर लिजर्ड या स्नेक देखो ना, उनकी स्किन कैसे ड्राई होती है, कभी छू के देख लेना अभी घर में, बिल्कुल ड्राई स्किन होती है बेटा। लिजर्ड को एक बार बोलना पकड़ के कि भाई मैं तेरा स्किन एक बार टच करके देखना चाहता हूँ। उसकी स्किन और frog की स्किन में कितना अंतर है। frog की स्किन होती है बेटा मॉइस्ट होती है, गीली होती है, म्यूकस वाली होती है, जबकि उनकी स्किन, रेप्टाइल्स की जो स्किन होती है वो होती है काफी ड्राई। तो ये बात भी आप यहाँ पे लिख लो, their skin is, their skin is moist and with mucus, and with mucus, ठीक है। अब जनरल बातों में बेटा जो हमने मॉर्फोलॉजी डिस्कस की, ये तो इसकी जनरल मॉर्फोलॉजी हो गई। इसमें मैं एक चीज और आपको बता देती हूँ कि एक मेल frog को फीमेल frog से आप कैसे डिफरेंशिएट करते हैं, दोनों के बीच में क्या सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म है, what is the meaning of sexual dimorphism. फिर हम एनाटॉमी में मूव करेंगे। एनाटॉमी में डाइजेस्टिव सिस्टम थोड़ा सा मेंशन किया हुआ है, ब्रीदिंग वाला, रेस्पिरेशन वाला बहुत छोटा सा है, सर्कुलेटरी सिस्टम थोड़ा समझने वाला है क्योंकि वो NCERT से रीड करने से समझ नहीं लगता। एक्सक्रीशन और रिप्रोडक्टिव सिस्टम कहीं ना कहीं थोड़ा डायग्राम वाइज ना आपको मेल के केस में स्पेसिफिकली, इवन फीमेल के केस में तो एक्सक्रीशन और रिप्रोडक्टिव थोड़ा साथ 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 होता है, और रिप्रोडक्टिव भी थोड़ा बढ़ा दिया हुआ है, बाकी तो कोई सिस्टम ज्यादा दिया नहीं हुआ है, ठीक है। तो वन बाय वन फिर हम एनाटॉमी में बेटा बढ़ते हुए चलेंगे। पहले मैं आपको थोड़ा सा इनकी सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म के बारे में बताना चाहती हूँ। सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म इनमें देखने को मिलता है, तो मैं कह सकती हूँ frog shows, frog shows sexual dimorphism, sexual dimorphism Which means बच्चों, which means, which means a male frog, a male frog can be distinguished, can be distinguished from a female frog, from a female frog. NCERT वाले पॉइंट्स पहले आप डिस्कस करो। देखो साइज तो बड़ा छोटा है ही, वो NCERT में दिया नहीं हुआ है, लेकिन NCERT बहुत इंपॉर्टेंट दो बातों के बारे में कहती है। आप क्या कह रहे हैं, आप मेल FROG को फीमेल FROG से डिस्टिंग्विश कर सकते हैं, मतलब आप कह रहे हैं कि ये यूनिसेक्सुअल होते हैं बेसिकली, मेल FROG अलग है और फीमेल FROG अलग है, मेल और फीमेल ऑर्गन्स एक ही के अंदर नहीं पाए जाते। तो अगर मैं बेटा बात करूँ मेल FROG की, तो ऐसा क्या है इसमें बच्चों जो इसे फीमेल FROG से अलग बनाता है? पहली बात तो जैसे कि मैंने कहा जो NCERT में दिया नहीं हुआ है, it is comparatively small, comparatively छोटे होते हैं, स्मॉल। वेरी इंपॉर्टेंट दूसरी बात, they have vocal sacs, इनके पास वोकल सैक्स होती हैं बेटा, चेम्बर्स होते हैं कुछ वोकल सैक्स। आपने कभी अगर ऑब्जर्व किया हो, स्पेशली ये वोकल सैक्स क्यों होते हैं, मेल के पास होते हैं, फीमेल के पास नहीं होते। नीचे की तरफ इनके ये वोकल सैक्स बेटा फूल जाते हैं, इनका यूज करके, इनमें एयर की मूवमेंट करके ये क्या करते हैं, साउंड प्रोडक्शन करते हैं, टिपिकल साउंड प्रोडक्शन करते हैं ब्रीडिंग सीजन में to attract the female frog. Female frog को ब्रीडिंग सीजन में अट्रैक्ट करने के लिए ये बेटा अलग-अलग एनिमल्स में अलग-अलग बिहेवियर देखने को मिलता है, एनिमल बिहेवियर। तो हर एक एनिमल का जो ब्रीड करने के लिए जो बिहेवियर होता है वो अलग होता है। हर एक एनिमल किंगडम के एनिमल्स में आप देखोगे अलग-अलग नेचर है। उसमें FROG में जो मेल फ्रॉग्स होते हैं बेटा, वो फीमेल FROG को ब्रीडिंग सीजन में अट्रैक्ट करने के लिए they produce a typical sound and that is with the usage of their vocal sacs. ये वोकल सैक्स आपने देखा होगा फूले हुए होते हैं and they make this sound to attract the female frog, exclusively seen in case of males, not seen in case of the female. तो हम बोलेंगे vocal sac used by, used by the male frog, used by the male frog during breeding season to produce sound, to produce sound To attract, to attract the female frog. ठीक है, इसके अलावा बेटा मेल में ही एक और चीज देखने को मिलती है। मेल में देखो, मेल और फीमेल दोनों के केस में फोर लिम्ब में तो चार डिजिट्स थे और हाइंड लिम्ब में बेटा पाँच डिजिट्स थे और हाइंड लिम्ब में आपकी वेबिंग थी। ये आपको मेल फीमेल दोनों के केस में देखने को मिला। But in case of male frog, इनके जो हाइंड, इनके जो फोर लिम्स होते हैं बेटा, फोर लिम्स जिनमें इनके पास चार, मैं ये पेन की वजह से पाँच ही, इनके जो फोर लिम्स होते हैं बेटा जिनमें आप कह रहे हो चार डिजिट्स हैं, मेल के केस में इनके फोर लिम्ब के फर्स्ट डिजिट के अंदर, फोर लिम्ब के फर्स्ट डिजिट के अंदर एक कॉप्यूलेटरी पैड की फॉर्मेशन होती है अगेन ड्यूरिंग द ब्रीडिंग। तो अगर मैं इनकी बात करूँ तो अगर इनका बेटा ये फोर लिम्ब है तो इनके फोर लिम्ब के फर्स्ट डिजिट के अंदर बेटा एक कॉप्यूलेटरी पैड आपको देखने को मिलेगा ड्यूरिंग द कॉप्यूलेशन या breeding season. This is developed in male frog only, only and only male frog. और ये क्या करता है बेटा, ये कॉप्यूलेटरी पैड एक्चुअल में फीमेल बॉडी को होल्ड करने के काम में आता है during the breeding, during the copulation. Copulation के दौरान, सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान आपका ये copulatory pad, of course mucousy body है बेटा, चिपचिपी बॉडी है, स्लिपरी बॉडी है। So to have a hold on the female body during the copulation, male frog, uh, will have, will develop a copulatory pad. सिर्फ मेल में है, सिर्फ फोर लिम्ब के फर्स्ट डिजिट में है, ये सवाल आता है। ठीक है, आता क्या है, मतलब ये सवाल आएगा, अभी तक तो बेटा क्या ही पूछा जा रहा था, frog तो सिलेबस में नहीं था, आ सकता है। Very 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 important point बेटा, ठीक है। So male frog, male frog develops, male frog develops a copulatory pad, a copulatory pad on the first digit of, first digit of forelimb during the breeding season, during the breeding season to hold on female body during copulation, during Copulation. Done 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 done. कोई दुख दर्द समस्या बेटा मॉर्फोलॉजी में? Morphology is over, morphology is over. This is fore limb. ये सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म है। अगर बेटा आप इनको देखोगे तो आपको देख के ही समझ में आ जाएगा कि अच्छा ये वाला जो frog है this is a male frog and that is a female frog. क्या आप मेरी बात समझ में आ गई बच्चा पार्टी? यस, पॉज करके नोट कर लो। नेक्स्ट बेटा we are going to talk about their anatomy and anatomy में एज पर NCERT, जैसे कि NCERT कहती है that frog can accommodate different organ systems, जैसे कि digestive system, respiratory system, circulatory system, nervous system, excretory system, reproductive system with well developed structures and functions. तो इनके पास ये सारे सिस्टम्स होते हैं। Let us discuss बेटा one by one. Let us start with the digestive system first. जब मैं इनके डाइजेस्टिव सिस्टम की बात कर रही हूं तो डाइजेस्टिव सिस्टम, अब हमारा तो बेटा चैप्टर ही उड़ चुका है डाइजेस्टिव सिस्टम का ह्यूमन फिजियोलॉजी में। हम डाइजेस्टिव सिस्टम अपना भी जब बोलते हैं तो हम बोलते हैं कि हमारे पास भी एक ट्रैक्ट है और ट्रैक्ट के साथ में अलग-अलग ग्लैंड्स जुड़े हुए हैं। So we have alimentary canal, then we have associated glands. इनके पास भी बेटा अगर मैं डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करूं, so they have their alimentary canal, they have their alimentary canal बच्चों, और एलिमेंट्री कैनाल के साथ में इनके पास क्या होते हैं बेटा, ग्लैंड्स, जिनमें अकॉर्डिंग टू NCERT हमें इनके, आ, किसके बारे में बेटा डिस्कस करना है, we have to discuss about their liver and then we have to discuss about their pancreas. I think इन्होंने वैसे पैंक्रियाज बना के तो नहीं बताया है डायग्राम में, लिवर इन्होंने I think दिखाया होगा बहुत अच्छी तरीके से। ये देखो लिवर दिखाया हुआ है, गॉल ब्लैडर भी दिखाया हुआ है। तो लिवर तो बाइल जूस बनाएगा, गॉल ब्लैडर स्टोर करता है। पैंक्रियाज इन्होंने दिखाया नहीं हुआ है, पैंक्रियाज भी यहीं पे होता है बेटा, इसी आसपास डायग्राम में इन्होंने शो नहीं किया हुआ। So we have to discuss basically these. अब मैं पहले आपको बेटा, मैं इनको बता, आपको पहले बता देती हूँ कि इनके एलिमेंट्री कैनाल के क्या-क्या पार्ट्स होते हैं। फ्लो चार्ट में देखना है, आपसे पूछा जाएगा, जैसे कॉकरोच में एलिमेंट्री कैनाल के सीक्वेंस को पूछते थे कि mouth leads to what, that leads to what, that leads to what, उनके पार्ट्स पूछते हैं। तो आपसे भी यहाँ पे बेटा पूछा जा सकता है कि इनके पार्ट्स को सीक्वेंस में बताओ, फिर आप बता दो कि डाइजेशन का प्रोसेस इसमें कैसे होता है, अगर NCERT में कुछ डिस्क्राइब किया हुआ है, या एब्जॉर्प्शन कैसे होता है, या इजेशन के लिए इनके पास क्या होता है। तो अगर मैं बेटा इनके एलिमेंट्री कैनाल उस डक्ट की बात करूं, जो इनका एलिमेंट्री कैनाल जिससे इनका फूड पास होगा, पहली बात तो इनकी एलिमेंट्री कैनाल कंपेरेटिवली छोटी होती है। ये क्या होते हैं, कार्निवोर्स। और आपको पता होगा जो हर्बीवोर्स होते हैं जिनको सेल्यूलोज डाइजेस्ट करना पड़ता है, जिसके लिए बड़े पापड़ बेलने पड़ते हैं, तो बेटा उनके केस में एलिमेंट्री कैनाल लंबी दिखती है, बट जो कार्निवोर्स होते हैं और ये इंसेक्ट खाते हैं तो इनकी एलिमेंट्री कैनाल कंपेरेटिवली छोटी होती है। तो पहले तो मैं आपको ये बता दूं यहाँ पे कि भाई इनकी जो एलिमेंट्री कैनाल है ये होती है shorter as they are carnivores, as they are carnivores, as they are carnivores. मेरी बात समझ में आ गई बेटा? क्योंकि ये कार्निवोर्स होते हैं तो इनके एलिमेंट्री कैनाल कंपैरेटिवली छोटी होती है। अब मैं इनके एलिमेंट्री कैनाल को अगर सीक्वेंस में बताऊं एज पर NCERT जो आपको फॉलो करना है, mouth leads to buccal cavity, buccal cavity leads to pharynx, pharynx के बाद एक छोटा सा ईसोफेगस, ईसोफेगस के बाद एक इंटेस्टाइन। अब अपने इंटेस्टाइन में तो बेटा अलग-अलग डिविजन्स होती है, small intestine, large intestine, large intestine में सीकम, कोलॉन, रेक्टम। इन्होंने इनकी इंटेस्टाइन में वैसे तो अलग से ऐसे करके मेंशन नहीं किया है, बट आगे इन्होंने नाम तो दिया हुआ है कि जैसे इनके पास होती है ड्यूडेनम, जिनमें इनका बाइल जूस आ रहा है, जिनमें इनका पैंक्रियाटिक जूस आ रहा है। अपने केस में भी ऐसा ही होता है। फिर ड्यूडेनम में डाइजेशन होता है, आपको दिखेगा यहाँ पे बहुत ज्यादा इनके इंटेस्टाइन के ड्यूडेनम में डाइजेशन होता है। इलियम में बेटा आगे है एब्जॉर्प्शन हो रहा है, और फाइनली बेटा it opens outside duodenum, duodenum and ileum, that finally that leads to, पहले तो आप ऐसे लिखो, that leads to rectum, that leads to rectum. तो आप एक सेकंड ऐसे लिख लो, ड्यूडेनम, इलियम एंड रेक्टम। हालांकि NCERT ने इस तरीके से अलग से बेटा डिवीजन दी नहीं हुई है। Then rectum बेटा ओपन्स इनटू सीकम। अब आपको सीकम का मतलब नहीं पता होगा, सीकम नहीं, सॉरी सीकम नहीं, it opens into cloaca. आपको क्लोइका का मतलब पता नहीं होगा तो क्लोइका का मतलब मैं अभी आपको समझाती हूँ। पहले मैं NCERT का डायग्राम आपको दिखा देती हूँ। हमने क्या बोला, mouth, mouth leads to buccal cavity, buccal cavity leads to pharynx, pharynx leads to oesophagus, oesophagus के बाद इंटेस्टाइन आता है जिसमें ड्यूडेनम है, इलियम है, रेक्टम है। रेक्टम ओपन्स इनटू बेटा क्लोइका, और क्लोइका बाहर ओपन होता है by cloacal aperture. Now you don't know what is cloaca, तो मैं क्लोइका के बारे में आपको एक बात बता देती हूँ। क्लोइका एक कॉमन चेम्बर होता है बेटा, एक कॉमन चेम्बर होता है, एक ऐसा चेम्बर होता है जो मैं यहाँ पे भी बना के बताती हूँ आपको। डाइजेस्टिव सिस्टम का अलग से डायग्राम बनाने की कतई जरूरत नहीं है आपको, मैं NCERT से दिखा देती हूँ, आप सिर्फ फ्लो चार्ट याद रखना, ठीक है। क्लोइका बेटा एक ऐसा चेम्बर होता है जिस चेम्बर में, जिस चेम्बर में आपके तीन चीजों की आपको एंट्री दिखेगी। आप देखोगे आपका यूरिन भी यहाँ पे आ सकता है with the help of ureter और यूरोजेनाइटल डक्ट, ठीक है। यूरिन भी यहाँ पे कलेक्ट हो सकता है, गैमीट भी बेटा यहाँ पे कलेक्ट हो सकता है, और आपका बेटा जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो भी यहाँ आ सकता है। तो ये एक ऐसा कॉमन चेम्बर है जिसके थ्रू आपका फीकल मैटर बोल दो, आपका हमारे पास तो नहीं है बेटा, यानी कि frog का फीकल मैटर, यानी कि आपको एलिमेंट्री कैनाल की ओपनिंग दिख रही है, वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, क्योंकि अपने पास तो नहीं है तो इनके पास है तो याद रखने का है। एलिमेंट्री कैनाल की ओपनिंग, इधर पे मैं बोल रही हूं कि यूरिन भी आ रहा है, यूरिन यानी बेटा आपकी एक्सक्रीटरी सिस्टम की ओपनिंग, ठीक है। और मैं कह रही हूं कि गैमीट भी यहीं पे आता है। अब मैं आपको जब मेल और फीमेल frog पढ़ाऊंगी तो आप देखोगे मेल के केस में यूरिन और गैमीट जो है एक ही डक्ट से आते हैं, बट फीमेल के केस में यूरिन अलग डक्ट से आता है और गैमीट अलग डक्ट से आते हैं। पर फिलहाल तो मैं वो चीज नहीं बता रही हूं, मैं सिंपली एक बात बता रही हूं कि भाई इनके पास क्लोइका जो है उसमें गैमीट भी आ सकते हैं, उसमें यूरिन भी आ सकता है और उसमें फीकल मैटर भी आ सकता है, यानी it is a common chamber, it is a common chamber which has cloaca, which has the opening of these three things. It is a common chamber. अपने केस में ऐसा थोड़ी है, फीकल मैटर अलग, यूरिन अलग और गैमीट अलग, ठीक है। मेल और फीमेल की बात नहीं मैं कर रही हूँ, समझ में आ गई मेरे बच्चों बात। So it has a cloaca, cloaca finally opens outside via cloacal aperture. ये बात समझ में आ गई, फ्लो चार्ट समझ में आ गया। मैं एक बार आपको पहले NCERT का डायग्राम दिखा देती हूँ, फिर मैं आपको बताती हूँ कि हो क्या रहा होता है इनकी बॉडी में। तो इनको आपको तो बेटा तुम्हें दिख रहा होगा माउथ और बकल कैविटी और फैरिंक्स इसमें दिखाया नहीं है, बट थ्योरी में बेटा ये क्लियरली लिखा हुआ है। Mouth leads to buccal cavity, leads to pharynx, leads to oesophagus, oesophagus leads to बेटा स्टमक, स्टमक लीड्स टू बेटा intestine, duodenum, ileum and then बेटा रेक्टम, ठीक है। एंड रेक्टम ओपन्स इनटू बेटा cloaca and this is the cloaca. यहाँ पे इन्होंने इस तरीके से, आप डायग्राम को जिस भी तरीके से बनाओ बेटा उस तरीके से आप चेंबर को दिखा सकते हो। एंड क्लोइका बेटा opens outside via cloacal aperture. क्या मेरी बात समझ आ गई बेटा? अब पार्ट्स तो आपने समझ लिए फ्लो चार्ट में, और ग्लैंड्स भी कुछ कुछ दिखाए हुए हैं, पैंक्रियास दिखाया नहीं हुआ है बट मेंशन किया हुआ है, and then liver and then gall bladder. अगर मैं इनके डाइजेशन का प्रोसेस आपको बताऊं तो खाना जब ये खाते हैं तो इनकी एक बाइलोब्ड टंग होती है। बाइलोब्ड मतलब बाइफर्केटेड, दो पार्ट्स में डिवाइडेड। इनकी बाइलोब्ड एक टा, मैंने टांग बोला या टंग बोला? बाइलोब्ड एक टंग होती है, टांग तो नहीं बोला है ना। बाइलोब्ड एक बेटा इनकी टंग होती है, बाइलोब्ड मतलब ऐसे बाइफर्केटेड, बाइफर्केटेड मतलब दो पार्ट्स में डिवाइडेड, बाइफर्केटेड टंग। तो इनके पास होती है एक bilobed tongue. Digestion of food में मैं क्या लिखना चाहती हूँ, जस्ट बाइलोब्ड टंग और प्रीहेंसाइल, इसे प्रीहेंसाइल भी बोलते हैं, मतलब आप इन्हें बाहर भी निकाल सकते हो और फिर अंदर अंदर भी कर सकते हो। प्रीहेंसाइल मतलब they can, it can move outside and then बेटा you can take it inside, it can go outside, it can come inside. इसी प्रीहेंसाइल टंग की मदद से ये इंसेक्ट्स को बेटा खा रहे होते हैं, इंसेक्ट्स को खा रहे होते हैं। फिर इंसेक्ट्स बेटा क्या करेंगे, खाएंगे, फिर खाने के बाद बेटा ये जाएंगे किसके अंदर बेटा, ऑफ कोर्स आपके माउथ से इन्होंने खाया, फिर आपके Buccal cavity, pharynx and oesophagus से होता हुआ ये चला जाएगा स्टमक के अंदर, जिसके ऊपर HCl काम करेगा, जिसके ऊपर बेटा HCl काम करेगा, गैस्ट्रिक जूस उसके साथ में मिक्स होगा। और जैसे ह्यूमंस के केस में आप बोलते हो कि HCl से मिला हुआ जो तुम्हारा फूड है, HCl से जो मिला हुआ तुम्हारा फूड है, उस फूड को क्या बोलते हो आप? काइम बोलते हो। अभी तो डिलीट हो गया चैप्टर आपके ह्यूमन फिजियोलॉजी का, बट पहले आपने कभी पढ़ा होगा तो इसे काइम बोला जाता है। तो NCERT भी यहाँ पे ये कहती है, पहले तो मैं कहूंगी food is, food is gathered with the help of, food is gathered with the help of, gathered with the help of bilobed tongue, bilobed tongue. फिर बेटा खाना कहाँ पास हुआ, सिंपली बताते जाओ आप लोग कमेंट्स में, मतलब आप लोग जो पढ़ रहे हो साथ के साथ बताते जाओ। बाइलोब टंग से बेटा गैदर हुआ, सारी जगहों से पास हुआ, उससे मुझे कोई मतलब नहीं है। ऑफकोर्स सीक्वेंस में बेटा पास होता जाएगा, इवेंचुअली स्टमक में जाएगा, इवेंचुअली खाना कहाँ जाएगा बेटा, स्टमक में जाएगा। और यहाँ पे बेटा आपके पास क्या है, HCl, यहाँ पे है आपके पास गैस्ट्रिक जूस। अब हमारे केस में भी बोलते हो बेटा, और हमारे केस में भी यहाँ पे एक वर्ड यूज किया जाता है जो मैं आपको अभी बताऊंगी। यहां से डाइजेशन स्टार्ट हुआ, स्टमक से डाइजेशन स्टार्ट हुआ with the help of this gastric juice and HCl। बहुत ज्यादा डिटेल नहीं दिया हुआ, NCERT कहती है food goes into the stomach, HCl काम करेगा, गैस्ट्रिक जूस काम करेगा, डाइजेशन स्टार्ट्स। ठीक है, सो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि यहाँ पे, यहाँ पे ना मैं इससे रिलेटेड कोई भी बात है, एक्चुअल में एब्जॉर्प्शन और ये हम आगे लिख लेंगे, यहाँ पे हम सिर्फ इसके लिए लिखते हैं कि यहां से हम कह रहे हैं digestion start, digestion starts in stomach as per NCERT, digestion starts in stomach. कुछ भी डिटेल नहीं बताया हुआ है बेटा कि कैसे क्या, आपको सिर्फ ये याद रखना है। हाँ, लेकिन एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताई हुई कि जैसे ही खाना बेटा आपके HCl और गैस्ट्रिक जूस से मिक्स हुआ, जैसे हमारे केस में हम एक वर्ड यूज करते हैं बेटा इसके लिए, we use a word that the food when mixed with the acid it is called as chyme. याद है बच्चों, फूड when mixed with बेटा acid it is called as chyme. तो हमारे केस में भी काइम बोलते हैं, इसके केस में भी काइम बोलते हैं। और इवेंचुअली बेटा खाना इनके स्टमक से होता हुआ आगे बढ़ता जाएगा। खाना नहीं बोलेंगे अभी, क्या बोलेंगे आप, काइम बोलेंगे, जैसे अपने केस में भी काइम बोलते हैं। तो आगे बेटा अपने केस में भी काइम बोलते हैं, इनके केस में भी बेटा HCl से मिक्स हो गया, काइम बोला आपने। और काइम इवेंचुअली बेटा कहाँ गया, ऑफ कोर्स अगले पार्ट पे, जिसे आप बोलते हैं इंटेस्टाइन। ऑफ कोर्स अगले पार्ट पे जिसे आप क्या बोलते हैं बेटा, इंटेस्टाइन। अभी इंटेस्टाइन में जाएगा, इंटेस्टाइन में ही बेटा डाइजेशन होगी, ड्यूडेनम है, इलियम है, एब्जॉर्प्शन होगी, और जो अनडाइजेस्टेड फूड होगा बेटा वो इजेशन आउट हो जाएगा, अनडाइजेस्टेड फूड, अनअब्सॉर्ब फूड। फिलहाल मैं तुम्हें ये बताना चाह रही हूँ बेटा कि इंटेस्टाइन में अब हो क्या रहा है। जैसे हम अपने केस में भी बोलते हैं, थोड़ा थोड़ा अपने से रिलेट करते जाओ, ज्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। जैसे हम अपने केस में बोलते हैं कि पैंक्रियाटिक जूस वहां पे आ रहा है, यहाँ भी इंटेस्टाइनल जूस का कोई कॉन्सेप्ट नहीं बताया, सिंपल बोला पैंक्रियाटिक जूस आ रहा है। यहाँ पे गॉल ब्लैडर में जो बाइल जूस स्टोर्ड है मैम वो भी यहाँ पे आ रहा है, लेकिन गॉल ब्लैडर का बाइल जूस और पैंक्रियाज में से जो पैंक्रियाटिक जूस है, जो एंजाइम्स है, वो किसकी मदद से आ रहे हैं? एक कॉमन बाइल डक्ट की मदद से। भैया ये लेके नहीं जाना, कोई नहीं। कॉमन बाइल डक्ट की मदद से आ रहे हैं। वो किसकी मदद से आ रहे हैं? Common bile duct. तो मैं एक डायग्राम के थ्रू आपको बेटा थोड़ा सा समझा देती हूँ, एक डायग्राम के थ्रू मैं आप लोगों को थोड़ा सा समझा देती हूँ। मैंने क्या बोला, पहले मैं लिख देती हूँ इसके पॉइंट कि इंटेस्टाइन में आपका डाइजेशन हो रहा होगा, एब्जॉर्प्शन भी हो रहा होगा, फाइनल डाइजेशन आपका इंटेस्टाइन में ही होता है, डाइजेशन कंप्लीटेड इन इंटेस्टाइन। पहले मैं लिख रही हूं कि bile from gall bladder, bile from gall bladder, bile from, from नहीं, from gall bladder and pancreatic juice from, and pancreatic juice from pancreas comes in the duodenum, comes in the duodenum with the help of, with the help of common bile duct. किसकी मदद से आ रहे हैं बेटा? कॉमन बाइल डक्ट की मदद से आपके इंटेस्टाइन में ये जूस आ रहा है। मैं आपको एक डायग्राम के थ्रू थोड़ा समझाने की कोशिश करती हूँ, बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। जैसे ये गॉल ब्लैडर हो गया, ठीक है, एक काम करते हैं बेटा, जहां पे भी हमने डायग्राम बनाया ना, थोड़ा उसको क्या करते हैं, बाइफरकेट कर देते हैं। अरे भाई ये क्या हो गया बेटा, ये क्या हो गया? एक तो बेटा बोर्ड की जो अब वही हटने लग रहा है ना, देखो रीडू, अब रीडू भी नहीं हो रहा, ये अलग ही बेटा, चलो कोई नहीं। H C L plus gastric juice. अब इस टेबल को कैसे बनाए बच्चों, क्या करें बेटा, चलो I think ज्यादा फर्क नहीं पड़ा। यहाँ पे भी कॉमन बाइल डक्ट लिखना पड़ेगा। ये कैसी चीज थी, ये क्या हुआ था, कॉमन बाइल डक्ट। चलो मैं क्या करती हूँ, एक डिवीजन ऐसे ही बना लेती हूँ आप लोग को बताने के लिए। एक डिवीजन ना, डायग्राम थोड़ा सा साइड में होगा तो गिच पिच नहीं लगेगी। मैं आपको दिखाती हूँ बेटा, ये है गॉल ब्लैडर, बाइल जूस है इसमें स्टोर्ड, ये गॉल ब्लैडर है, इसमें क्या स्टोर्ड है यहीं पे लिखना है हमें। और ये मान लो ये है पैंक्रियाज, पैंक्रियाज से आ रहा है पैंक्रियाटिक जूस, पैंक्रियाटिक डक्ट, और यहाँ की गॉल ब्लैडर की डक्ट फ्यूज हो जाती है। क्या बना रही है हमारी हिपैटोपैंक्रियाटिक डक्ट, नहीं बोलना जो आप डाइजेशन के केस में पढ़ते थे हमारे, हमारा तो बेटा अब उड़ ही चुका है। ये इंटेस्टाइन में आके मिल रही है, इंटेस्टाइन बना लो, ठीक है। ये जो पिंक कलर की आपने डक्ट बनाई ना बेटा, ये जो आपके पैंक्रियाटिक जूस के लिए और आपके गॉल ब्लैडर के बाइल जूस के लिए जो एक बेटा सहारा बना, जिसके थ्रू गॉल ब्लैडर में स्टोर्ड आपका बाइल जो इमल्सिफिकेशन करेगा फैट्स की, पैंक्रियाटिक जूस में जो एंजाइम्स है अकॉर्डिंग टू NCERT प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्ट कर रहा है, वो आपके इसी, वो इसी आपके कॉमन बाइल डक्ट से होता हुआ इंटेस्टाइन ड्यूडेनम में आएगा एंड वहां पे ये डाइजेशन करेगा, जैसा कि हम हमेशा पढ़ते हुए भी आते हैं ह्यूमंस के केस में भी। समझ आ रही है बच्चों बात? कोई दुख दर्द समस्या? यस, समझ आ रही है बच्चों बात? I don't think कि कोई दुख दर्द समस्या होगी। यस, डायग्राम से तो क्लियर हो ही गया होगा। तो हम यहाँ पे कह भी रहे हैं कि कॉमन बाइल डक्ट की मदद से आ रही है मैम, और एक बात और हम कह रहे हैं मैम कि इंटेस्टाइन में जो बाइल है उसने क्या किया, बाइल इंटेस्टाइन में आया कहां से? गॉल ब्लैडर में बाइल स्टोर था, गॉल ब्लैडर में बाइल स्टोर था, ठीक है। और बाइल ने क्या किया ma'am? Emulsification of fat. Biles ने, बाइल ने क्या किया? Emulsification of fat. हमारे में भी यही होता है, इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट। ये काइम जो इंटेस्टाइन में आया था उसके ऊपर ये सारा कार्यक्रम हो रहा है। और पैंक्रियाटिक एंजाइम्स ने क्या किया? और पैंक्रियाटिक एंजाइम्स ने क्या किया मेरे प्यारे प्यारे जग से न्यारे बच्चों? What did pancreatic enzyme do? Digestion of proteins and carbohydrates. Digestion of proteins and carbohydrates. Digestion of proteins and carbohydrate. Done, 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 done. NCERT ये भी कहती है मैम, NCERT ये भी कहती है ma'am, digestion is completed in the intestine. Digestion is completed in the intestine. NCERT की एक एक लाइन, एक एक शब्द को लेते हुए चलना है बेटा। NCERT कहती है डाइजेशन इंटेस्टाइन में कंप्लीट हो जाता है और इंटेस्टाइन में ही जो मैम विलाई और माइक्रोविलाई होते हैं, फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस जो हमारे पास भी होते हैं, which increase the surface area for the absorption of the digested food, यहाँ पे भी मैम वही विलाई और माइक्रोविलाई क्या करेंगे, एब्जॉर्प्शन करेंगे। और फिर बेटा एब्जॉर्प्शन होने के बाद इंटेस्टाइन में ही एब्जॉर्प्शन हुआ, एब्जॉर्प्शन होने के बाद बेटा जो अनडाइजेस्टेड फूड है वो ऑफ कोर्स रेक्टम से होता हुआ, क्लोइका से होता हुआ, क्लोइकल अपर्चर से होता हुआ इजेशन हो जाएगा। तो पॉज करके बेटा इसे नोट कर लो, मैं साइड हो जा रही हूँ, पॉज करके नोट कर लो। फिर मैं क्या कह रही हूँ, यहीं पे बेटा लिख देते हैं, यहीं पे हम लिख देते हैं। फिर क्या हो रहा है, absorption, absorption. So the finger like, finger like projections called as villi and microvilli of intestine helps in absorption of the digested food, absorption of the digested food. फिर हम बोलेंगे absorption and egestion. The undigested, the undigested and unabsorbed food, जिसे हम क्या बोलते हैं, fecal matter, fecal matter removed as it passes via, as it passes via rectum, cloaca, cloacal aperture to the outside. Done, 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 done मेरे प्यारे प्यारे जग से न्यारे बच्चों, बस डाइजेशन इज कंप्लीट, इतना ही है डाइजेशन। डाइजेशन तो फिर भी थोड़ा बहुत बेटा डिस्क्राइब किया हुआ है, और डायग्राम को NCERT वाले को देख के जाना, भले ही इनकम्प्लीट दिया हुआ है बट NCERT के डायग्राम को देख के जरूर जाना, ठीक है। तो ये आपके लिवर को दिखाया हुआ था, ये गॉल ब्लैडर को दिखाया हुआ है, ये पिंक कलर की लंग्स दिखाई हुई है जो मैं आगे पढ़ाऊँगी, ये किडनी दिखाए हुए हैं, ये फैट बॉडीज दिखाए हुए हैं, यहीं पे टेस्टिस होते हैं जो यहाँ पे दिखाई नहीं है, है ना, ये ब्लड वेसल्स कुछ दिखाई है, मैं आगे आपको बताऊँगी। फिलहाल ये, अ, stomach, intestine, rectum, cloaca, cloacal aperture, ठीक है, done. Now we are going to talk about, बहुत ही छोटा सा टॉपिक है, रेस्पिरेशन।
कैसे करता है frog रेस्पिरेशन। अच्छा, frog जो है लैंड पर और पानी के अंदर अलग-अलग बेटा मेथड से रेस्पायर करता है। जैसे अगर मैं बात करूं कि लैंड में, पहले मैं पानी की बात करती हूँ, पानी में वो क्या करता है बेटा, स्किन का यूज करता है रेस्पिरेशन के लिए। जिस स्किन की मदद से अगर वो रिस्पायर करेगा तो इसे बोला जाता है क्यूटेनियस रेस्पिरेशन, इसे बोला जाता है क्यूटेनियस रेस्पिरेशन। तो ये जो डिसॉल्व्ड, अ, ऑक्सीजन है आपके पानी के अंदर, इस डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन को बेटा ये क्या करता है, इस डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन को ये, अच्छा एक NCERT में एक मुझे ना जस्ट ये डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन पानी में याद आया, NCERT में एक लाइन लिखी हुई है कि frog जो है पानी कभी पीता नहीं है, वो नेवर ड्रिंक्स वाटर, वो पानी को एब्जॉर्ब करता है अपने स्किन के थ्रू। मैं उस चीज को भी लिख दूंगी, एक बड़ी मजेदार बात है, इतना पानी है उसके पास अवेलेबल। और ऑफकोर्स बेटा आप देखोगे ना कि पानी की इतनी अवेलेबिलिटी है उनके पास कि वो ना पानी को कंजर्व करने का भी ज्यादा सोचते नहीं है। हमारे केस में हम देखते हैं किडनीज में ना हमारे पास लूप ऑफ हेनले होता है, well developed loop of Henle होता है, काउंटर करंट मैकेनिज्म चलाते हैं, इनका लूप ऑफ हेनले भी नहीं होता इनके पास, और, अ, ये पानी कभी ड्रिंक करते ही नहीं है। So they never drink water, they absorb it through the skin. और जब ये पानी में रहते हैं तो ये डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन को सिंपल डिफ्यूजन से ही बेटा क्यूटेनियस रेस्पिरेशन स्किन। वैसे क्यूटेनियस रेस्पिरेशन इनका हमेशा चलता है, ये पानी में भी क्यूटेनियस करते हैं, क्यूटेनियस इनका ऑल टाइम चलता रहता है, लैंड पे भी क्यूटेनियस करते हैं, बट लैंड पे ये बेटा बक्कोफैरिंजियल रेस्पिरेशन भी शो करते हैं with the help of buccopharynx, वहां से भी एयर की बेटा एक्सचेंज कर सकते हैं। एंड ये लंग्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं जिसको कहा जाता है पल्मोनरी रेस्पिरेशन, ठीक है। सो क्यूटेनियस रेस्पिरेशन, अ, स्किन के थ्रू जो इन्होंने किया, मैं लिख देती हूँ, dissolved oxygen, dissolved oxygen in water, dissolved oxygen in water is, dissolved oxygen is water is simply utilized by simple diffusion. Also, let me give you that reminder. हाँ ठीक है, मैं, मैं देख रही थी बेटा, हमने फ्रेश वाटर वर्ड लिखा हुआ है ना, पानी से मुझे याद आया। लैंड पे बेटा क्यूटेनियस रेस्पिरेशन तो इनकी ऑल टाइम ऑन है, ऐसे नहीं लिखते, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन तो इनकी ऑल टाइम ऑन है, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन स्किन के थ्रू, ठीक है। इसके अलावा मैंने क्या कहा बेटा, ये बकोफैरिंक्स का भी इस्तेमाल करते हैं, Buccopharyngeal respiration, buccopharyngeal respiration with the help of buccopharynx में एक डायग्राम दिखाती हूँ, एयर की एक्सचेंज करते हैं। और इनके पास कुछ बेटा pinkish, pinkish upper thorax region में कुछ पिंक कलर के पेयर्ड सैक लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जिन्हें लंग्स बोलते हैं। लंग्स का इस्तेमाल भी ये करते हैं, जिन्हें बोलते हैं पल्मोनरी रेस्पिरेशन। सो ये पल्मोनरी रेस्पिरेशन भी करते हैं, पल्मोनरी रेस्पिरेशन भी करते हैं with the help of paired pink coloured sac like, झोले जैसा sac like lungs located in upper thorax, located in upper, upper trunk लिख दो, थोरैक्स तो आप इनमें डिफाइन भी नहीं कर रहे हो ना, अपर ट्रंक एरिया में, अपर ट्रंक एरिया में, ठीक है, क्योंकि इनका थोरैक्स और एब्डोमेन तो फ्यूज ही हो गया ना यार, इनके अलग से थोड़ी है, ट्रंक बना रहा है वो कंप्लीटली बॉडी का पार्ट, है ना। तो तीनों रेस्पिरेशन शो किया पानी में इन्होंने, cutaneous, cutaneous all time on है, in fact all time on है। यही बात मैं आपसे कहना चाह रही हूँ कि देखो नॉर्मल कंडीशन में तो बात अलग है, नॉर्मल कंडीशन में तो बात अलग है। मैम ये बताओ कि जब वो स्लीप में जाते हैं, जब वो बरोज में रहते हैं, जब वो डीप बरोज में रहते हैं विंटर स्लीप और समर स्लीप के दौरान, तो वो क्या करते हैं? तो भी वो बेटा, और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, तो भी वो बेटा क्यूटेनियस रेस्पिरेशन का ही इस्तेमाल करते हैं बेटा। ऑफकोर्स बरोज के अंदर बेटा अपने इसका तो यूज नहीं करेंगे ना, लंग्स का यूज नहीं करेंगे या बक्कोफैरिंग्स को तो यूज नहीं करेंगे। क्यूटेनियस रेस्पिरेशन लॉजिकल सी बात है, क्यूटेनियस रेस्पिरेशन का ही इस्तेमाल करते हैं जब वो विंटर स्लीप या समर स्लीप में बेटा जाते हैं, ठीक है। इसको बेटा पॉज करके लिख लो, बस इतना ही है बेटा आपके रेस्पिरेशन में, और ज्यादा कुछ है ही नहीं, बस दैट्स इट। फ्लो चार्ट में ही लिख लो और इतना ही लिख लो, ठीक है। अरे भाई हमारे frog का एक सुंदर सा डायग्राम था, कहाँ गया हमारा वो डायग्राम बेटा? अरे भाई जिन्होंने हमारी पीपीटी लगाई है बेटा उन्होंने वो डायग्राम डिलीट कर दिया है। चलो हम वापस से बना लेते हैं, वो टाइम सेव करने के लिए ही आपका बनाया गया था, बट चलो देखो मैं आपको बना देती हूँ वापस से। ये ऐसा सा कुछ होता है बेटा, frog को बनाए एक बारी, ये इनकी बक्कोफैरिंक्स, इनका एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच, कितना सुंदर बना है ये मैं नहीं कह सकती। ये इनकी एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल, इससे ही हवा बेटा ये अंदर लेके आते हैं। Air moves through the external nostril. ये है इनका बकोफैरिंक्स, जिसकी मदद से भी बेटा ये बकोफैरिंजियल रेस्पिरेशन करते हैं। और आगे बेटा ये, आगे बेटा ये लंग्स से कनेक्टेड आपको दिखेगा, जो पिंकिश कलर के इनके पास बेटा पेयर्ड लंग्स होते हैं। मैं पेयर्ड तो नहीं दिखा सकती, मैं एक सिंगल आपको दिखा देती हूँ, जिसके थ्रू भी बेटा ये रेस्पिरेशन कर सकते हैं। That is your pulmonary respiration, this is the lungs. तो एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल से बेटा एयर पास होती है, एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल से एयर पास होती है, बक्कोफैरिंक्स में जाती है, और बक्कोफैरिंक्स से भी बेटा एक्सचेंज हो सकता है, बक्कोफैरिंक्स से भी बेटा एक्सचेंज हो सकता है। This is buccopharyngeal respiration. वैसे बेटा बहुत डिटेल में पढ़ाने को तो पढ़ाया जा सकता है, बट आपके किसी काम का नहीं है। FROG की टंग कुछ ज्यादा ही मस्कुलर नहीं बन गई है, तो आ, हमारी जो ब्रीदिंग होती है वो अलग होती है लंग्स वाली एज कंपेयर टू FROG. कुछ positive pressure breathing, negative pressure breathing बोला जाता है, but it is not needed for you. आप सिंपली याद रख सकते हैं मैम, एयर जो है एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल से पास मूव की, बकोफैरिंक्स में गई, और बकोफैरिंक्स से भी एक्सचेंज हो सकता है, जिसे बकोफैरिंजियल रेस्पिरेशन कहते हैं। एंड ऑफ कोर्स बेटा लंग्स के थ्रू भी ये आप रेस्पिरेशन कर पा रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है ये पल्मोनरी रेस्पिरेशन भी दिखा रहा है, तो ये आप एडिशनली याद रख सकते हैं। ये मैंने बकोफैरिंक्स थोड़ा सा बना के आपको दिखा दिया, ठीक है। ये एक्सचेंज को मैंने दिखाया, ये मैंने दिखाया कि एयर जो है वो एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल से मूव किया और किस डायरेक्शन में आगे गया। एक चीज और आप याद रखो बेटा, ये तो मैंने अडल्ट FROG की बात की, what about the larva? ये तो मैंने एडल्ट FROG की बात की, लेकिन आपको पता है कि इनमें इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है। इनडायरेक्ट डेवलपमेंट का मतलब ये लार्वल स्टेजेस के थ्रू जाते हैं, मेटामॉर्फोसिस होता है इनमें। Larva gets converted into adult frog. और अगर आप लार्वा को देखोगे, अडल्ट FROG को देखोगे, लार्वा को बोलते हैं टैडपोल। तो टैडपोल और आपको अडल्ट FROG में डिफरेंसेस तो बहुत ज्यादा नजर आते हैं। टैडपोल तो बेटा मछली जैसा होता है, मछली जैसा होता है, उसकी टेल भी होती है, FROG के पास तो कोई टेल ही नहीं है, और वो पानी में रहता है और उसके पास होती है गिल्स। बाद में इनके पास गिल्स नहीं रहेंगी, ऑफ कोर्स अडल्ट में तो गिल्स से रेस्पिरेशन है ही नहीं, पर टैडपोल जो इनका लार्वा होता है ये किसका यूज कर रहा है बेटा? It uses gills, it uses बेटा गिल्स फॉर रेस्पिरेशन। क्या मेरी बात समझ आ गई सभी प्यारे प्यारे जग से न्यारे बच्चों को? यस एवरीवन, क्या मेरी बात समझ आ गई बच्चा? Yes everyone, this is your respiration. अब अगेन बेटा एक सिस्टम की बात करेंगे जो थोड़ा सा इलेबोरेटिव दिया हुआ है और NCERT की लाइंस को सिंपली पढ़ लेने से वो समझ नहीं लगता।
हालांकि कुछ टर्म्स ऐसे दिए हुए हैं जिसको बताने के लिए आपको, जैसे हम, हम बेटा हार्ट का डायग्राम बनाते हैं ना, ब-, वैसा वाला डायग्राम नहीं, हम बॉक्स बना के भी हार्ट का डायग्राम समझते हैं ना, चेम्बर्स, वैसे हम कुछ बेटा इसके चेम्बर्स को समझने के लिए और इनका सर्कुलेशन समझने के लिए थोड़ा डायग्राम्स का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। तो बात करते हैं इनके सर्कुलेटरी सिस्टम की, इनके सर्कुलेटरी सिस्टम की। अब NCERT ने कहा है कि frog के पास एक तो वैस्कुलर सिस्टम है, ब्लड वैस्कुलर सिस्टम, जिनके पास, जिनमें बेटा इनके पास ब्लड वेजल्स हैं, इनके पास ब्लड है और इसके पास हार्ट है। और ऑफ कोर्स इनके पास है लिम्फेटिक सिस्टम भी, जिनके पास बेटा लिम्फ होगा, लिम्फेटिक चैनल्स होंगे, है ना, इनके पास लिम्फेटिक सिस्टम भी है। मैं इसकी प्रॉपर्टीज बाद में आपको लिखाती हूँ लिम्फेटिक सिस्टम की, पहले मैं आपको कहती हूँ कि वैस्कुलर सिस्टम इनके पास होता है। बेसिकली इनके पास वैस्कुलर सिस्टम है और इनके पास लिम्फेटिक सिस्टम है। वैस्कुलर सिस्टम के थ्रू इनका ब्लड मूव कर रहा है और लिम्फेटिक सिस्टम के थ्रू इनका लिम्फ मूव कर रहा है। हमारे पास भी वैस्कुलर सिस्टम होता है, हमारे पास भी बेटा लिम्फेटिक सिस्टम होता है, ठीक है। बात करते हैं सबसे पहले इनकी बेटा, अच्छा इनके पास स्पेशल पोर्टल सर्कुलेशंस भी है, हमारे पास भी होते हैं बेटा, हमसे ही कंपेयर करो। स्पेशल पोर्टल सर्कुलेशन याद करो, अगर हम बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन में पढ़ते हैं कि अपने पास एक होता है हिपैटिक पोर्टल सर्कुलेशन, एक होता है हाइपोफाइशियल पोर्टल सर्कुलेशन, जो हाइपोथैलेमस और पिट्यूटरी के बीच का कनेक्शन होता है। वैसे ही मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, इनके पास भी बेटा पोर्टल सर्कुलेशंस होते हैं, जो मैं आगे आपको बताऊंगी। स्पेशल कनेक्शंस होते हैं नॉर्मल से हटके। पोर्टल सर्कुलेशन होते ही स्पेशल कनेक्शंस है, चाहे वो हमारे में हो चाहे बेटा वो frog के केस में हो। तो इनके पास भी पोर्टल सर्कुलेशंस होते हैं। हमें इनके केस में बेटा दो पोर्टल सर्कुलेशंस पढ़ने हैं, एक जो हमारे पास नहीं होता है रीनल पोर्टल सर्कुलेशन, रीनल मतलब ऑब्वियसली बेटा किडनी से रिलेटेड होगा, और एक है बेटा इनके पास हिपैटिक पोर्टल सर्कुलेशन जो अपने जैसा ही है, हिपैटिक पोर्टल सर्कुलेशन। बट ये स्पेशल पोर्टल सर्कुलेशन पढ़ने से पहले और लिम्फेटिक सिस्टम पढ़ने से पहले बेटा let's get started with first the vascular system, ठीक है। Blood vascular system, blood vascular system consist of बेटा what? Blood vascular system consist of बेटा blood, obviously it consist of blood, it consist of, और ब्लड में क्या होता है बेटा, जैसे हमारे पास प्लाज्मा है, ब्लड सेल्स है, इनके पास भी प्लाज्मा ब्लड सेल्स होंगे, मैं बताऊंगी डिटेल में कि क्या है इनके ब्लड के पास। फिर है बेटा इनके पास ब्लड वेजल्स, ब्लड वेजल्स, और इनके पास है बेटा हार्ट। अब इनके हार्ट में है बेटा कुछ बात, बात तो हमारे हार्ट में भी है, बट अब मैं आपको बताने जा रही हूं कि इनका जो हार्ट है, पहले तो आप मुझे बताओ, आपने एनिमल किंगडम में पढ़ा हुआ है बेटा कि हार्ट जो होता है इनका कितने चेंबर होता है। मैं एक से पानी पी लेती हूँ। हम्म, हार्ट जो है बेटा इनके कितने चेंबर होता है? Three chambered heart. Three chamber heart होता है। वैसे तो वेल डेवलप्ड वैस्कुलर सिस्टम है, ऐसा नहीं है कि वेल डेवलप्ड नहीं है, वेल डेवलप्ड ही है। मैं ऐसे पॉइंट में लिखती हूँ कि well developed vascular system, well developed Blood vascular system, blood vascular system. और दूसरी बात मैं ये कहना चाह रही हूं कि आप पहले मुझे बताओ इनका हार्ट कितने चेंबर है और इनका सर्कुलेशन कैसा है। इनके पास होता है क्लोज या open circulatory system? Obviously closed. Closed किस वजह से किसी भी सर्कुलेटरी सिस्टम को बोलते हो? Due to the presence of network of capillaries between the arteries and the veins. Close network, close किससे होता है? कैपिलरी से। अपना भी क्लोज्ड है, इनके पास भी बेटा क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम है। पहले तो ये याद रखना है, इनके पास भी क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम है, इनके पास भी क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम है। दूसरी बात मैंने आपसे क्या पूछी बेटा, मैंने आपसे ये पूछी, मैंने आपसे ये पूछा कि हार्ट इनके कितने चेंबर होता है मैम? तो हार्ट होता तो मैम इनका थ्री चेंबर है। हमारे पास कितने हैं? चार चेंबर होते हैं। हमारे पास चार चेंबर होते हैं, दो एट्रिया दो वेंट्रिकल। इनके पास दो एट्रिया तो होती है लेफ्ट एंड राइट, बट इनका जो वेंट्रिकल होता है वो सिंगल होता है, कॉमन वेंट्रिकल होता है, कॉमन वेंट्रिकल होता है। और एक पते की बात ये कि इनके पास दो एडिशनल चेंबर्स भी होते हैं जिन्हें बोला जाता है sinus venosus and conus arteriosus, जिसे ट्रंकस आर्टीरियोसस भी बोलते हैं। बट NCERT ने शायद कोनस आर्टीरियोसस वर्ड यूज किया, ट्रंकस आर्टीरियोसस यूज नहीं किया है। बट ये दोनों एडिशनल चेंबर्स इनके पास होते हैं जो इनके हार्ट को थोड़ा यूनिक बनाता है। और ऑफ कोर्स तीन चेंबर्स है तो अपने केस में तो मैम डीऑक्सीजनेटेड और ऑक्सीजनेटेड बिल्कुल सेपरेटली ट्रैवल करते हैं, पर इनके केस में ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड सेपरेट नहीं रह पाएंगे क्योंकि वेंट्रिकल तो सिंगल ही है ना मैम, एट्रिया अलग है बट वेंट्रिकल कॉमन है। तो थोड़ा सा मैं इनका सर्कुलेशन भी आपको समझा देती हूँ। पहले तो मैं ये लिखना चाह रही हूँ कि इनका जो हार्ट है थ्री चेंबर है, यानी कि मैम इनके पास दो एट्रिया है बट कॉमन वेंट्रिकल या सिंगल वेंट्रिकल या सिंगल वेंट्रिकल है ना, लेकिन एडिशनल चेंबर है मैम, और इनमें मिक्स्ड सर्कुलेशन या incomplete double circulation, mix circulation या इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन दिखती है, इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन दिखती है, ठीक है, मिक्स सर्कुलेशन या इनकम्प्लीट डबल सर्कुलेशन दिखती है। अच्छा मेरे बच्चों एक चीज क्या मैंने बताई आपको कि two additional chambers are seen that are connected to the heart, two additional, तो इसे स्टार मार्क करेंगे पहली बार क्योंकि आप इसका नाम सुन रहे हैं। Two additional chambers in the heart, two additional chambers in the heart क्या होते हैं बेटा? एक है इनके पास साइनस वीनोसस, साइनस वीनोसस, और एक है बेटा इनके पास कोनस आर्टीरियोसस, कोनस आर्टीरियोसस। देखो नाम डिफिकल्ट है बट कॉन्सेप्ट इजी है, जिसे ट्रंकस आर्टीरियोसस भी बोल सकते हो, ट्रंकस आर्टीरियोसस।
ट्रंकस आर्टीरियोसिस, आर्टीरियोसिस। अच्छा, जो हम बोल रहे हैं बेटा कि इनके पास थ्री चेंबर हार्ट है, इनके पास थ्री चेंबर हार्ट है, इनका थोड़ा सा हम सर्कुलेशन समझने की कोशिश करते हैं कि सर्कुलेशन जो मिक्स सर्कुलेशन बोल रहे हैं, आखिर इनके पास मिक्स सर्कुलेशन होता कैसे है। एक बार बेटा इसका ना एक जो बेसिक हम ह्यूमन हार्ट के केस में भी डायग्राम बनाते हैं ना, ह्यूमन हार्ट के केस में भी हम जो डायग्राम बनाते हैं, जो डब्बे वाला डायग्राम होता है, वो एक बार इसका बना के देखते हैं, ठीक है। फिर फ्लो चार्ट तो लिखा हुआ है हमने, फ्लो चार्ट आपके साथ में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। इसकी हार्ट की थोड़ी सी डिस्कशन करते हैं बच्चों, इसके हार्ट की थोड़ी सी डिस्कशन करते हैं। जैसा कि हमने कहा है क्या बेटा कि थ्री चेंबर हार्ट तो है, दो एट्रिया बनाना है, एक वेंट्रिकल बनाना है, बट हमें ये एडिशनल चेंबर्स दिखाने हैं, साइनस वेनोसिस एंड बेटा कोनस आर्टीरियोसिस या ट्रंकस आर्टीरियोसिस, ठीक है। पहले मैं लिखती हूँ बेटा, हम सबसे पहले इनके हार्ट के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। ऑफ कोर्स बेटा जिसे हमारा हार्ट भी बेटा हमारे चेस्ट एरिया में लोकेटेड होता है, हम कह सकते हैं कि इनका भी जो अपर थोरैक्स मतलब अपर ट्रंक एरिया होता है, अपर ट्रंक एरिया, उसमें हार्ट लोकेटेड है। Of course muscular heart, of course muscular heart है, यही तो पंप कर रहा है बेटा, है ना। और कहाँ लोकेटेड है? Located in the upper part of, located in upper part of, upper part of the trunk, upper part of the trunk. जैसे हमारे हार्ट के अराउंड बेटा कवरिंग होती है पेरिकार्डियम, इसके हार्ट के अराउंड भी कवरिंग होती है पेरिकार्डियम। कार्डियम मतलब हार्ट, पेरी मतलब around the heart, so they also have the pericardium covering around the heart. Pericardium covering जैसे हमारी होती है बेटा around the heart, around the heart. ये बात सबको समझ लग गई बच्चा बाड़ी? यस, ठीक है। अब बेटा इसका जो बेसिक हार्ट, जैसे हम नॉर्मल डायग्राम, नॉर्मल मतलब एक ऐसा डायग्राम बेटा जिससे ना, एक ऐसा डायग्राम जिससे तुम्हें बेसिक अंडरस्टैंडिंग हो जाएगी, ठीक है, वैसा एक डायग्राम बनाते हैं। तो आपको वो वैसा बनाने की जरूरत नहीं, आप डब्बे वाले हार्ट से भी समझ सकते हो। ये इसका राइट एट्रियम है, ये इसका राइट, अ, लेफ्ट एट्रियम है, ये इसका लेफ्ट एट्रियम है, और ये बेटा इनका कॉमन वेंट्रिकल है। तीन चेंबर्स तो आपने बना लिए, थ्री चेंबर हार्ट, ठीक है। अम, इसके अलावा बच्चों हमने कहा कि इनके पास साइनस वेनोसस होता है, एक triangular structure sinus venosus, this is present on the dorsal side of the heart, ठीक है। और एक होता है conus arteriosus which is present on the ventral side of the heart. Conus arteriosus के लिए बात बहुत क्लियरली कही गई है कि वो वेंट्रल साइड पे होता है। देखो आप कॉन्सेप्ट समझ जाओगे ना बेटा, आपको एकदम सर्कुलेटरी सिस्टम थोड़ा सा ऐसा है जो समझ नहीं लगता है अगर आप NCERT से स्टेटमेंट्स को रीड करो। वैसे उतना दिक्कत वाली बात नहीं है, अगर आप बेटा अभी डायग्रामेटिकली समझोगे ना, फिर आप फ्लो चार्ट देख लोगे, आप लोग, आपको लगेगा कि इतना डिफिकल्ट नहीं था जितना डायग्राम से ल-, देख के लग रहा है। या फिर बेटा रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी जब आप देखो ना तो NCERT में क्योंकि उतना ऑर्गेनाइज वे में नहीं दिया हुआ तो लगता है कि दिक्कत है। अदरवाइज बेटा frog के सारे सिस्टम्स ना आपने इतने टफ टफ सिस्टम्स पढ़े, ये सिस्टम्स आपको सच में पढ़ने के बाद ना आप खुद बोलोगे कि हाँ मैम इजी लग रहा है, ठीक है, समझने की कोशिश करना। मिक्स्ड सर्कुलेशन होता है बेटा इनके पास। मिक्स्ड ब्लड क्यों सर्कुलेट करता है? क्योंकि मैम वेंट्रिकल तो कॉमन है अपने जैसा, ma'am right side deoxygenated, left side oxygenated, बिल्कुल सेपरेट सिस्टम है, मिक्सिंग नहीं हो रही है, ऐसा इनके पास बेटा नहीं है। इनके पास इनकम्प्लीट या फिर मिक्स सर्कुलेशन हो पा रही है। अच्छा, अपने पास जैसे आर्टीरियल सिस्टम होता है वैसे इनके पास भी आर्टीरियल सिस्टम है जो आर्टरीज का बना है, अयोटा का बना है। हमारे पास जैसे बेटा वीनस सिस्टम है वैसे इनके पास भी बेटा वीनस सिस्टम है। यही तो इनके ब्लड वेजल्स है ना बेटा, जिनमें इनके पास वेन्स होंगी, जिनमें इनके पास वीना केवाज होंगी, तो अपने पास भी होता है, ठीक है। अब मैं, मैं कह रही हूँ, पहले मैं आपको चेंबर समझा देती हूँ बेटा। एक है साइनस विनोसिस, एक है कोनस आर्टीरियोसिस। होते कहाँ पे हैं पहले ये समझना बेटा। हमारे केस में क्या होता है, हमसे रिलेट करोगे तो और बेटर अंडरस्टैंडिंग होगी। हमारे केस में सारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वेन से कलेक्ट होते हुए आता है। पल्मोनरी वेन तो एक एक्सेप्शन है जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करती है, इनके केस में भी ऐसा है। तो हम कह रहे हैं कि वेन्स जो होती है मैम वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को बॉडी पार्ट से कलेक्ट करके वीना केवा के अंदर डालती है। वीना केवा बड़ी और वेन्स होती है, बड़ी वाली वेन्स। और हमारी बॉडी में वो वीना केवा चाहे सुपीरियर हो या इंफीरियर बेटा, वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कहाँ डंप कर देती है? राइट एट्रियम में। हाँ या ना मानते हो कि नहीं बेटा? अपने केस में ऐसा होता है। अब इनके केस में बस एक चेंज कर दो। इनके केस में क्या है, जो वीना केवाज, जो वेन्स होती हैं वो वीना केवा में तो ब्लड लेके आ रही है, but vena cava right atrium में ब्लड को डंप नहीं करती बच्चों। इंस्टेड ऐसे समझने की कोशिश करना, ऐसे समझने की कोशिश करना, समझो मेरा फोन को ही समझने की कोशिश करो कि समझो ये हार्ट है इनका, ठीक है। हार्ट में इनके पास बेटा of course right atrium, left atrium और कॉमन वेंट्रिकल है। अगर ये हार्ट का वेंट्रल साइड है और ये हार्ट का डोर्सल साइड है, तो इनके बेटा हार्ट के डोर्सल साइड पे राइट एट्रियम के ऊपर, अब मैं फोन को अगर घुमा दूं, फोन को घुमा दूं तो फोन को थोड़ा बेटा घुमा ही देते हैं, ठीक है, ऐसे नहीं घुमाना है, मतलब अगर तुम डोर्सल साइड को ऑब्जर्व करो तो यहाँ पे बेटा राइट एट्रियम अगर है, ये राइट एट्रियम है ना, ये वाला हिस्सा, तो इसके ऊपर बेटा कुछ इस तरीके से चिपका हुआ होता है, इसके ऊपर बेटा कुछ इस तरीके से चिपका हुआ होता है, इसके डोर्सल साइड पे बेटा अटैच होता है, इसके डोर्सल साइड पे राइट एट्रियम के डोर्सल साइड पे बैठा हुआ है। समझो अगर मैं तुम्हें डोर्सल साइड बताती तो बेटा ये डोर्सल साइड के ऊपर ना, मैं बनाना ऐसे नहीं है, ऐसे बनाओगे तो खिचड़ी पक जाएगी बेटा। ऐसे ट्रायंगुलर सा एक स्ट्रक्चर होता है, ऐसा ट्रायंगुलर सा एक स्ट्रक्चर होता है जो इसके डोर्सल साइड पे चिपका हुआ होता है और उस साइनस वेनोसिस और राइट एट्रियम के बीच में कनेक्शन है, ओपनिंग है, जिससे साइनस वेनोसिस का जितना भी ब्लड है वो राइट एट्रियम में आ जाएगा। अपने केस में वेन से वीना केवा, वीना केवा से राइट एट्रियम आ जाता है। इनके केस में वेन से वीना केवा, वीना केवा से साइनस वेनोसिस जो राइट एट्रियम के डोर्सल साइड पर है, और बेटा साइनस वेनोसिस से राइट एट्रियम, बस इतनी सी बात है, ठीक है। आप यहाँ पे कुछ इस तरीके से लिखो और बनाओ भी बेटा कुछ इसी तरीके से ना। मैंने थोड़ा सा ये डायग्राम बेटा इस साइड बना दिया, कोई दिक्कत नहीं है। चलो तो मैं ऐसे बनाती हूँ कि मैम इनके पास एक ये ट्रायंगुलर सा जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, जो इनके मैम क्या है, राइट एट्रियम के डोर्सल साइड पे है। This is बेटा sinus venosus, this is sinus venosus, venosus. As per NCERT क्या क्या पॉइंट्स इसके बारे में बताए मैं? Dorsal to the right atrium, फिर क्या बोलोगे, ट्रायंगुलर। और यहाँ ब्लड कहाँ से आया बेटा? ऑफ कोर्स यहाँ से जो ब्लड होगा वो ब्लड बेटा जाएगा कहाँ? यहाँ से जो ब्लड होगा वो जाएगा तो इवेंचुअली मैम राइट एट्रियम में, क्योंकि वो राइट एट्रियम से तो कनेक्टेड है, क्योंकि वो राइट एट्रियम से तो कनेक्टेड है। तो आप बना तो ऐसे करके दोगे कि ब्लड तो राइट एट्रियम में जाएगा, दोनों के बीच में कनेक्शन है। बट मैम साइनस वेनोसस के अंदर ब्लड कहाँ से आया? तो मैं ऐसे लिख सकती हूँ कि बेटा वीना केवास किससे अटैच है? सारी जो वीना केवास है बेटा वो किससे अटैच थी? आपके साइनस वेनोसस से। और वीना केवा में कौन ज्वाइंट थी? छोटी छोटी वेन्स। वेन्स कहाँ से बेटा ब्लड लेके आ रही थी? फॉर एग्जाम्पल ऑर्गन से। ऑर्गन से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वीन्स के थ्रू वीना केवा में गया, वीना केवा से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड साइनस वेनोसस में गया, साइनस वेनोसस से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड राइट एट्रियम में गया, और राइट एट्रियम से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ आ गया बच्चों? वेंट्रिकल के अंदर। अभी तो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेके आए हो। और ये पाथवे याद रख लो, हालाँकि मैंने डायग्राम के अलावा भी बेटा इसका फ्लो चार्ट बना के रखा हुआ है, आप फ्लो चार्ट भी देख लेना, बट ये फ्लो चार्ट भी is not bad ना, डायग्राम से तो और अच्छे से क्लियर होता है। हालाँकि देखो डायग्राम इतनी क्लियरली NCERT देती नहीं है, बट आपकी अंडरस्टैंडिंग हो ही नहीं पाएगी अगर आप देखोगे नहीं कि इनकी पोजीशन कहाँ होती है। ये क्या फॉर्म कर रही है बेटा? ये वीनस सिस्टम फॉर्म कर रही है ऑब्वियसली मैम। ये क्या फॉर्म कर रही है बेटा? ये इनका वीनस सिस्टम फॉर्म कर रही है, ठीक है। अब देखो बेटा वेंट्रिकल के अंदर ब्लड की मिक्सिंग कैसे हो रही है। आपके लंग से, मतलब frog के लंग से आप कह रहे हो पल्मोनरी वेन्स, और यहाँ से मैम ऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ आया? यहाँ से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आया मैम हमारे लेफ्ट एट्रियम में। हमारे मतलब हमारे से मतलब तुम हमेशा समझना मैं frog की बात कर रही हूँ। ऑक्सीजनेटेड ब्लड यहाँ से ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट एट्रियम से कहाँ गया मैम? वेंट्रिकल्स में। अब बेटा हमारी बॉडी होती तो लेफ्ट वेंट, हमारे लेफ्ट वेंट्रिकल में नहीं, इनका तो कॉमन वेंट्रिकल है। हमारी बॉडी में अगर लेफ्ट एट्रियम से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता तो वो आता बेटा लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर, और लेफ्ट वेंट्रिकल से अयोटा निकलती, अयोटा पूरी बॉडी को वो ब्लड पंप कर देती। हमारी केस में तो मामला खत्म।
इनके केस में ऐसा नहीं होता। इनके केस में जैसे बेटा राइट एट्रियम में डायरेक्टली नहीं आया ब्लड, साइनस वेनोसस से होता हुआ आया, वैसे वेंट्रिकल से पूरी बॉडी में डायरेक्टली नहीं जाएगा, किससे होते हुए जाएगा? कोनस आर्टेरियोसस होता हुआ जाएगा। जैसे बेटा हमने बोला इसके केस में राइट एट्रियम के डोर्सल साइड के ऊपर एक चेंबर होता है, वैसे ही इसके बेटा ट्यूब्यूलर एक स्ट्रक्चर होता है जो वेंट्रिकल के वेंट्रिकल के वेंट्रल साइड पे होता है। वी एंड वी याद रख लो, क्योंकि ये भूल जाते हो आप अक्सर कि ये डोर्सल है या इसके ऊपर जो कोनस आर्टेरियोसस है वो डोर्सल है। तो आप याद रख लो we for ventricle, उसके ऊपर जो होगा वो वेंट्रल साइड पे है। कोनस आर्टेरियोसस वेंट्रिकल के वेंट्रल साइड पर होता है। अब हुआ क्या बेटा, मेरी बात समझना, समझ लो कि मैं ऐसा एक स्ट्रक्चर बना रही हूँ, ठीक है, जिसे मैं क्या बोल रही हूँ, कोनस आर्ट, अरे यार ये क्या है बेटा, हाँ समझो ये मैं एक स्ट्रक्चर बना रही हूँ बेटा जिसे मैं क्या बोल रही हूँ, जिसे मैं बोल रही हूँ कोनस आर्टेरियोसस, ठीक है, इसे मैं बोल रही हूँ बेटा कोनस आर्टेरियोसस, ऐसे समझने की कोशिश करना। हालांकि बेटा एग्जैक्ट डायग्राम मैं नहीं बना रही हूँ, बट मैं तुम्हें समझाने के लिए जस्ट बता रही हूँ, ठीक है। This is conus arteriosus, ऐसे समझ लेना कि वेंट्रिकल से जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड था मैम, सॉरी ऑक्सीजनेटेड नहीं, ब्लड में ब्लड की जो मिक्सिंग हुई बेटा राइट एट्रियम और लेफ्ट एट्रियम से जो वेंट्रिकल में मिक्सिंग हुई ब्लड की, वो पहले कौन से चेंबर में जाएगा, जो वेंट्रिकल के वेंट्रल साइड पर प्रेजेंट है। And this is called as बच्चों क्या, this is called as conus arteriosus, this is called as conus arteriosus, this is conus arteriosus. इसके बारे में मैं क्या लिखूंगी, sac like structure, sac like structure, sac like structure present, sac like structure present ventrally to the ventricle, ventrally to the ventricle. Of course बेटा यहां से क्या निकल रहा होगा, यहां से अयोटा निकलेगी, यहां से क्या निकलेगी बेटा, ऑफ कोर्स ही बात है मैम, यहां से क्या निकलेगी, यहां से अयोटा निकलेगी, और बेटा यहां से अयोटा निकलेगी, ठीक है। इनके पास जो अयोटा होती है उसे डोर्सल अयोटा बोलते हैं। आपको बेटा ये डायग्राम ना एग्जैक्टली ऐसे फॉलो करने की जरूरत नहीं है। अब आप ये डायग्राम देखेंगे तो ऐसे भी कंफ्यूज होंगे, आप सिंपली ऐसे याद रख लो, एक सिंपल सा डायग्राम बनाओ जो आपके काम का है। आप ऐसे बना लो कि मैम यहां से जो ब्लड वेसल निकलती है वो इवेंचुअली अयोटा होती है, फिर अयोटा बेटा आगे जाके तो ब्रांच करेगी ना, aorta will branch into artery, aorta will branch into artery. हमारे केस में भी तो ऐसा ही होता है, अयोटा ब्रांच करती है इनटू आर्टरीज। तो हम कह रहे हैं कि कॉमन वेंट्रिकल से मिक्स्ड ब्लड गया कोनस आर्टेरियोसस के अंदर, कोनस आर्टेरियोसस से मैम निकला अयोटा, कोनस आर्टेरियोसस से निकला मैम आयोटा, आयोटा की ब्रांच होती है आर्टरीज। बस मिक्स्ड ब्लड सर्कुलेट हो चुका है बेटा बॉडी के अंदर, इसी के थ्रू तो सर्कुलेट होगा। और यही बेटा क्या फॉर्म करेगी आपका आर्टीरियल सिस्टम। जैसे वहां वीना केवा और वीन्स ने क्या फॉर्म किया था आपका वीनस सिस्टम, वैसे यहां आर्टरीज और बेटा आयोटा मिलके क्या फॉर्म करेगी आर्टीरियल सिस्टम। समझ में आ गई मेरे बच्चों बात? तो इससे बेटा पूरी बॉडी में इनके मिक्स्ड ब्लड का सर्कुलेशन हो जाता है। क्या इसमें कोई दुखदर्द समस्या बेटा? क्या कोनस आर्टेरियोसस और आपके साइनस वेनोसस की पोजीशनिंग समझ में आ गई? इसी को मैं फ्लो चार्ट भी आपको दिखा देती हूँ, फिर भी मैं इसको एक बार रिवाइज करा देती हूँ आपको। देखो राइट एट्रियम में डीऑक्सीजनेटेड आएगा, लेफ्ट एट्रियम में ऑक्सीजनेटेड आएगा, बट इनकी मिक्सिंग वेंट्रिकल में हो रही है। बट राइट एट्रियम में डायरेक्टली ब्लड नहीं आता और वेंट्रिकल से डायरेक्टली ब्लड नहीं जाता। राइट एट्रियम के डोर्सल साइड पर होता है एक ट्रायंगुलर साइनस वेनोसस, जिससे कनेक्टेड होती है वीना केवा, और वीना केवा से कनेक्टेड होती है वेन्स। तो पूरी ऑर्गन से आपका डीऑक्सीजनेटेड ब्लड वेन्स के थ्रू वीना केवा से होता हुआ आपके साइनस वेनोसस में आया। साइनस वेनोसस राइट एट्रियम के बीच में ओपनिंग है, यहां से ब्लड राइट एट्रियम में चला गया, राइट एट्रियम से वेंट्रिकल में चला गया common. In the same way lung से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आपके लेफ्ट एट्रियम में आया, लेफ्ट एट्रियम से ऑक्सीजनेटेड ब्लड वेंट्रिकल में गया, वहां मिक्सिंग हो गई। वेंट्रिकल से निकलते हैं आयोटा, जो आयोटा बेटा वेंट्रिकल से निकलता है कोनस आर्टेरियोसस, ठीक है, वेंट्रिकल से निकलता है कोनस आर्टेरियोसस, और ये वेंट्रिकल से कोनस आर्टेरियोसस के बीच में जो कनेक्शन है, यहां से वो मिक्स ब्लड कोनस आर्टेरियोसस में गया, कोनस आर्टेरियोसस से आयोटा, आयोटा से बेटा आर्टरीज, और वो पूरी बॉडी के अंदर सप्लाई हो गया मेरे बच्चों। आयोटा और आर्टरीज ने मिलके आर्टीरियल सिस्टम का फॉर्मेशन किया। चाहो तो इसका एक छोटा सा बेटा इसको पॉज करके वैसे नोट कर लो, डायग्राम से बहुत बेहतरीन क्लियर हो जाता है, इसमें थोड़ी कंफ्यूजन रहती है बट I think अभी आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी। एक बार ही देखो बेटा, वेन्स डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ऑर्गन से लेके आ रही है, वीना केवा में लेके आ रही है, वीना केवा साइनस वेनोसस से मिल रही है, साइनस वेनोसस डोर्सल साइड पर है राइट एट्रियम के। यहां से बेटा कॉमन वेंट्रिकल में आपका ब्लड चला गया, लंग से ऑक्सीजनेटेड ब्लड आ रहा है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड लेफ्ट एट्रियम में आ रहा है, लेफ्ट एट्रियम से कॉमन वेंट्रिकल में चला गया, कॉमन वेंट्रिकल में यानी कि मैम मिक्स्ड ब्लड है, और वेंट्रिकल से कौन कनेक्टेड है मैम वेंट्रल साइड पर कोनस आर्टेरियोसस, कोनस आर्टेरियोसस से निकलता है मैम आयोटा, आयोटा की ब्रांच होती है आर्टरी, और आर्टरी से पूरी बॉडी को ये मिक्स्ड ब्लड सप्लाई हो जाता है। ये बनाती है आर्टीरियल सिस्टम, ये बनाती है वीनस सिस्टम। एकदम simple, short and sweet. Yes बच्चा पार्टी, मेरे को कमेंट में जरूर बताना मेरे प्यारे प्यारे जग से न्यारे बच्चों, ये तुम्हें समझ लगा कि नहीं बेटा? ये बिल्कुल तुम्हें समझ लगेगा, ये बहुत बहुत I think अब फ्लो चार्ट से तुम्हें बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब बेटा हम इसकी ना थोड़ी सी बात करते हैं क्या ब्लड की। मैं एक काम करती हूँ, खुद ही आपको ना एंड ऑफ कोर्स बेटा ब्लड की तो बात करूँगी ही, और ब्लड वेस्कुलर सिस्टम का काम क्या होता है? Transport of gases, the transport of nutrient, जैसा हमारे केस में होता है, है ना। मैंने अभी तुम्हारे, तुम्हारे को सिर्फ इसकी हार्ट के बारे में बताया, ब्लड वेजल्स के बारे में बताया। अब मैं तुम्हें थोड़ा सा इनके ब्लड के बारे में भी बता देती हूँ जो NCERT कहती है। जैसे हमारे केस में होता है कि मैम प्लाज्मा होता है, फॉर्म्ड एलिमेंट्स होते हैं, प्लेटलेट्स होते हैं, जैसे इनके पास भी plasma, blood cells, blood platelets यानी कि थ्रोम्बोसाइट्स, ये सारी चीजें होती हैं बच्चों। बस एक चीज याद रखनी है कि इनके आरबीसी में हमारे आरबीसी से थोड़ा सा डिफरेंस है। इनकी जो आरबीसी है, जिसे मैं क्या बोल रही हूँ बेटा, इराइथ्रोसाइट, जिसे मैं क्या बोल रही हूँ, इराइथ्रोसाइट, ये जो होती है बेटा ये न्यूक्लिएटेड होती है, ये याद रखना है। This is nucleated. अपनी जो आरबीसी होती है उसमें हम सारा स्पेस फ्री के लिए बेटा क्रिएट कर देते हैं हीमोग्लोबिन के लिए। इनकी आरबीसी न्यूक्लिएटेड होती है, but of course with haemoglobin, with a reddish, with a reddish pigment haemoglobin. Haemoglobin इनके पास भी है, बस ये न्यूक्लिएटेड है, ये याद रखना है, ठीक है, हीमोग्लोबिन। फिर बात करते हैं बेटा इनकी डब्ल्यूबीसीज की, यानी कि ल्यूकोसाइट्स, यानी कि ल्यूकोसाइट्स, इनके पास भी डब्ल्यूबीसी, हमारे पास भी डब्ल्यूबीसी, ठीक है, समझ में आगे बात। प्लस इनके पास बेटा प्लेटलेट्स भी होती है, इनके पास प्रोटीन्स भी होते हैं। इनके ब्लड से बेटा, जैसे हमारे पास भी बेटा एक ब्लड वैस्कुलर सिस्टम है, एक हमारे पास भी लिम्फेटिक सिस्टम है, इनके पास भी लिम्फेटिक सिस्टम है। इनके लिम्फेटिक सिस्टम में क्या होता है, लिम्फ होता है, लिम्फ चैनल्स होते हैं, लिम्फ नोड्स होते हैं। और जैसे कि हमारे बेटा लिम्फ के पास कोई आरबीसी नहीं होती, एंड कंपेयर टू बेटा ब्लड लेस प्रोटीन्स होती है, इनका भी सेम फंडा है, तो सेम चीज लिखनी है। पर एक चीज बस मैं यहाँ पे बेटा लिख देती हूँ, चलो ब्लड लिख दिया तो एक नोट डाल के हम लिख देते हैं कि ब्लड वैस्कुलर सिस्टम जो कि हमारे हार्ट, ब्लड और ब्लड वेजल से मिलके बना था, वो क्या कर रहा है बेटा ब्लड वैस्कुलर सिस्टम, वो क्या कर रहा है बेटा blood vascular system, transport of gases, nutrient etcetera, transport of gases, nutrients etcetera. Okay, yes, बात करती हूँ इनके लिम्फेटिक सिस्टम की, तो बेटा छोटा सा दिया हुआ है, फिर मैं थोड़ा पोर्टल सिस्टम के बारे में बताऊँगी। इनके पास दो पोर्टल सिस्टम है, उसके बारे में थोड़ा सा बताऊँगी। लिम्फेटिक सिस्टम में क्या क्या है, लिम्फ है, कलरलेस है लिम्फ क्योंकि नो आरबीसी, रेड कलर वाला पिगमेंट ही नहीं है तो कलरलेस बना देती है। डब्ल्यूबीसी तो होते हैं बट बेटा लेस प्रोटीन्स, जैसा अपने केस में भी बेटा लेस प्रोटीन्स होते हैं, इनके केस में भी। इनके पास लिम्फ के अलावा होते हैं लिम्फ चैनल्स, याद रखना है। हम अपने में बेटा लिम्फेटिक वेजल्स बोलते हैं, थोड़ा बहुत तो हम पढ़ते भी हैं अपने लिम्फ के बारे, लिम्फेटिक सिस्टम के बारे में, हालाँकि डिटेल में तो अपने में भी नहीं दिया हुआ है। और इनके पास होते हैं बेटा लिम्फ नोड्स जो हमारे पास भी होते हैं। आपने लिम्फॉइड ऑर्गन्स में भी लिम्फ नोड्स के बारे में शायद पढ़ा हो, ठीक है, that is there lymph. इसको भी एक बार पॉज करके नोट कर लो बच्चों, मैं एक सिप पानी पी लेता हूँ। हम्म, डन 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 डन। बेटा बात करते हैं इनके किसकी, बात करते हैं इनके पोर्टल सर्कुलेशन की थोड़ी, बात करते हैं इनके पोर्टल सर्कुलेशन की थोड़ी। अच्छा, इनके में जो पोर्टल सर्कुलेशन बच्चों हमें डिस्कस करना है, एक है hepatic portal circulation, hepatic portal circulation जो कि बच्चों हमने अपने केस में भी पढ़ा है, और एक जो बेटा हमें डिस्कस करना है जो अपने पास नहीं होता, लास्ट इन्हीं के पास मिलता है एनिमल किंगडम में, जो हम कॉर्डेट्स में पढ़ते हैं, this is renal portal system. थोड़ी इनकी किडनी जो है, रीनल मतलब किडनी, वैसे इनकी किडनी हमसे लेस डेवलप्ड ही होती है, वैसे टाइप्स ऑफ किडनी तो पता है, पढ़ाया नहीं जाता है, जो आपके सिलेबस में भी नहीं है कि mesonephric kidney, metanephric kidney, but of course इनकी किडनी थोड़ी हमसे तो ऑफ कोर्स लेस डेवलप्ड है। अच्छा, पहले सुनो पोर्टल सर्कुलेशन होता क्या है, जिनको भी बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है, बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन जिसने नहीं पढ़ा है उसको जीरो आइडिया होगा what is a portal circulation. पहले ये समझो, फिर तो बेटा इसमें डिटेल तो दिया नहीं हुआ है, एक कनेक्शंस बताए हुए हैं बस, वही कनेक्शंस से क्वेश्चंस आएँगे, वही कनेक्शंस तुम्हें करने भी है। बट पोर्टल सर्कुलेशन होता क्या है बेटा, बॉडी में यूजुअली क्या होता है ना कि हार्ट से अगर आप देखोगे जो आयोटा होती है वो आर्टरी बनाती है, आर्टरीज जो होती है कैपिलरी नेटवर्क में टूटती है, और कैपिलरी नेटवर्क से हमारा जो वेन्स होता है वो बनता है, वेन से वीना केवा, वीना केवा से हार्ट। बॉडी का सर्कुलेशन ऐसे ही होता है ना बेटा कि ऑर्गन से हार्ट, हार्ट से ऑर्गन चला गया, फिर ऑर्गन से हार्ट, हार्ट से ऑर्गन। इनके केस में भी हम क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम बोल रहे थे, देखो जरा यहाँ पे इनके केस में भी हमने बेटा क्या बोला था, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम बोला था, कहाँ लिखा हुआ है हाय, हमने ये क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम लिखना भूल गए हैं क्या बेटा कहीं, चलो लिख देते हैं। इनके केस में भी बेटा क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम था कि नहीं, बोला तो है ही मैंने। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम क्यों, क्योंकि इनके पास भी बेटा कैपिलरी नेटवर्क तो है ही, इनके पास भी कैपिलरी नेटवर्क तो है ही ना आर्टरीज और वेन्स के बीच में, तो इनका क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम तो है।
कॉकरोच का क्या होता है बेटा, आर्टरीज जो होती, अगर ब्लड वेसल है भी तो ब्लड वेसल ओपन स्पेस में जाके खुल जाती है और ओपन स्पेस में अपने फ्लूइड को डंप कर देती है। तो एक ब्लड वेसल और ब्लड वेसल के बीच में अगर आपके पास कैपिलरी का जाल हो तो उसे आप बोलते हैं क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम। एक ब्लड वेसल दूसरे ब्लड वेसल के बीच में ये जो क्लोज बनता है वो कैपिलरी नेटवर्क की वजह से बनता है, जो इनके केस में भी आपको दिखता है क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम। आर्टरीज और veins they are bounded by network of capillary. अब यूजुअल तो बॉडी का सिस्टम मैंने आपको बता दिया ना कि हार्ट से जो ब्लड जाता है ऑर्गन के पास, फिर वहाँ से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कलेक्ट होके वापस से हार्ट के पास। लेकिन अगर कभी आपको दो ऑर्गन के बीच में ऐसा स्पेशल कनेक्शन दिखे कि एक ऑर्गन, मतलब कि ना ऑर्गन क्या कर रही है, सीधे हार्ट में ना ब्लड लेके जाके, अगर पोर्टल सर्कुलेशन है तो वो पहले अपने दोस्त के पास जाती है, उसका पहला डेस्टिनेशन होता है उसका दोस्त, ठीक है। पहले जैसे बेटा अगर तुम कभी स्कूल जाते हो और तुम्हें, अगर तुम जाते हो अपने व्हीकल से जाते हो, अपने साइकिल से जाते हो यार, या पैदल जाते हो, तो डायरेक्ट स्कूल जाने की बजाय तुम कुछ चुटर पुटर खाने के लिए बेटा कहीं रुक गए बीच में, है ना, तो तुम्हारा वो जो सेकंड डेस्टिनेशन है, फर्स्ट डेस्टिनेशन और सेकंड डेस्टिनेशन, मतलब तुम डायरेक्ट नहीं गए हार्ट के पास, ऑर्गन से ब्लड डायरेक्ट हार्ट में नहीं गया, एक, एक सेकंड ऑर्गन से होता हुआ गया, अपने दोस्त से मिल के वो हार्ट में गया। मेरी बात समझ रहे हो? होना क्या चाहिए था बेटा कि ऑर्गन से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सीधे हार्ट में चला जाए, फिर वहाँ से हार्ट से फिर से ऑक्स-, जो भी ब्लड पंप कर रहा है मिक्स्ड ब्लड जैसे इसके केस में, वो ऑर्गन में आए, फिर ऑर्गन से हार्ट, फिर हार्ट से ऑर्गन, ऑर्गन से हार्ट, ऐसा होना चाहिए। बट अगर एक ऑर्गन से ब्लड डायरेक्टली हार्ट में ना जाए बल्कि अपने मित्र के पास पहले जाए, यानी दूसरे ऑर्गन के पास पहले जाए और दूसरे ऑर्गन से फिर वो हार्ट के बीच में जाए, ऐसे कनेक्शंस को आप, आ, पोर्टल सर्कुलेशंस बोलते हैं। ऐसे कनेक्शंस को ऑर्गन और ऑर्गन के बीच का जो स्पेशल, आ, कनेक्शन होता है वेजल्स का, ब्लड वेजल्स का, जो कैपिलरी नेटवर्क से स्टार्ट होता है, कैपिलरी नेटवर्क पे खत्म होता है, उससे पहली बात आप पोर्टल सर्कुलेशन बोलते हैं। मेरी बात समझ गए क्या? मेरी बात समझ गए? यस। तो देखो मैं यहाँ पे पहली बात तो लिख रही हूँ कि special vascular connection between organs, पहली बात तो ये है ऑर्गन ऑर्गन के बीच का बेटी बेटा बेटी ने बेटा ये बात है, ठीक है। Special vascular connections, special vascular connections between two organs that starts with capillary, ends with capillary, that starts with capillary and ends with capillary.
डन। अब बेटा जैसे हमारा भी हेपेटिक पोर्टल सर्कुलेशन होता है, अगर आपने पढ़ा हो तो हमारे हेपेटिक पोर्टल सर्कुलेशन में हमारे जीआई ट्रैक्ट, हमारा जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट है, एलिमेंट्री कैनाल है, स्टमक हो गया, इंटेस्टाइन हो गया, उसके और लिवर के बीच में एक कनेक्शन होता है हेपेटिक पोर्टल वेन से। इनके केस में भी वैसा ही है, जिससे हमारा जो अमोनिया रिच ब्लड है वो पहले ही लिवर में जाता है और फिर वहां से अमोनिया से यूरिया में कन्वर्जन हो जाता है, यूरिया साइकिल चलती है बेसिकली। तो यहाँ पे बेटा सिंपल सी एक बात कही है हेपेटिक पोर्टल सर्कुलेशन के लिए कि मैम अगर आपको इनके भी, अगर आपको मैम इनके भी लिवर, मैं आपको डायग्रामेटिकली बना के बता देती हूँ, बट डायग्राम दिया नहीं है, सिर्फ आपको थोड़ी सी ना अंडरस्टैंडिंग बेटर हो जाती है तो मैं इसीलिए बना रही हूँ, अदरवाइज बेटा ऐसे डायग्राम तो दिया नहीं है। अगर मैं बोलूं कि इनके मैम जीआई ट्रैक्ट, इनके जीआई ट्रैक्ट, ये इनका इंटेस्टाइन, स्टमक, अगर इनके जीआई ट्रैक्ट, तो यहां से बेटा निकल रही है वो कैपिलरी नेटवर्क, देखो जाल, कैपिलरी नेटवर्क। अब मेरी बात समझना, अगर जीआई ट्रैक्ट, इनका गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, इनका स्टमक इंटेस्टाइन से ये कैपिलरी नेटवर्क ब्लड वेजल बनाती, वेन्स बनाती, वेन्स वीना केवा से मिलती, वीना केवा से ये सीधा हार्ट चली जाती, तो नॉर्मल सर्कुलेशन होता बेटा, पोर्टल सर्कुलेशन नहीं होता। पर इन्होंने सोचा कि यहां से जो ब्लड कैपिलरी नेटवर्क निकल रही है, जो वेन्स में कन्वर्ट होंगी, वो पहले अपने मित्र से मिलेंगी लिवर, और लिवर से फिर वो ब्लड हार्ट में जाएगा। तो ऑर्गन और ऑर्गन के बीच का स्पेशल कनेक्शन हुआ ना, इसीलिए इसको पोर्टल सर्कुलेशन बोला आपने। तो ये बेटा नेटवर्क ऑफ कैपिलरी से स्टार्ट हुआ, जीआई ट्रैक्ट से, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट से। ये बनाती है बेटा क्या, ये बनाती है आपका हेपेटिक पोर्टल वेन, और ये हेपेटिक पोर्टल वेन फिर बेटा चली आती है कहां, फिर चली आती है आपके लिवर के पास, और लिवर में जाके भी ऐसे कैपिलरी नेटवर्क में टूट गई। समझ गए मेरे प्यारे प्यारे जग से न्यारे बच्चों? Yes, this is the stomach, this is suppose the intestine, and this I am saying GI tract. और NCERT में यही दिया हुआ है, आपसे NCERT में जो दिया हुआ है उसी से सवाल पूछेंगे कि बता दो कि hepatic portal circulation, gastrointestinal tract, एक बार लिख लेने दो, हेपेटिक पोर्टल सर्कुलेशन किसके किसके बीच का है, सिर्फ इतना ही पूछेंगे, सिर्फ इतना ही पूछेंगे बच्चों। तो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट और लिवर, ये भी कैपिलरी, वो भी कैपिलरी, कैपिलरी से शुरू, कैपिलरी पे खत्म, and this is what? Hepatic portal vein, hepatic portal vein. Done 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 everyone, done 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 everyone. Clear है बच्चों? बात करते हैं बेटा किसकी बात करते हैं? रीनल पोर्टल सिस्टम की। तो रीनल का मतलब ये आपको समझ में आ रहा है कुछ किडनी से रिलेटेड है। अभी मैं आपको किडनी पढ़ाऊंगी। इनके पास एक डार्क रेड कलर की किडनी होती है जो इनके वर्टिब्रल कॉलम के दोनों साइड पर, इधर side of the vertebral column में इनके पास किडनी प्रेजेंट होती है, है ना। और जिसके पास स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट होता है नेफ्रॉन, तो आगे तो पढ़ेंगे ही। पोस्टीरियर सरफेस पर होती है, अपने भी तो पोस्टीरियर सरफेस पर है, इनके भी posterior surface of the body पर होती है किडनी frog के। तो फिलहाल मैं बताना चाह रही हूँ, पहले किडनी बना लेने दो मेरे को। रीनल यहाँ पे आया किडनी से, रीनल यहाँ आया किडनी, किडनी और बेटा लोअर बॉडी पार्ट्स के बीच में, किडनी और इनके बॉडी के जो लोअर, इनके जो लोअर बॉडी पार्ट्स हैं, इनके जो लोअर बॉडी पार्ट्स हैं उसके और किडनी के बीच में भी एक कनेक्शन होता है। उनके और किडनी के बीच में भी बेटा एक कनेक्शन होता है जिसे बोला जाता है रीनल पोर्टल सिस्टम। पहले आप ब्लड को लोअर बॉडी पार्ट से, पहले आप ब्लड को बेटा लोअर बॉडी पार्ट से, यहां से कैपिलरी नेटवर्क निकालो पहले, कैपिलरी, क्योंकि कैपिलरी से ही शुरू होता है, कैपिलरी पे ही खत्म हो जाएगा, कैपिलरी से ही शुरू होता है, कैपिलरी पे ही खत्म हो जाएगा। तो पहले बेटा आप क्या कर रहे हो कि पहले आप क्या कर रहे हो, ये जो लोअर बॉडी पार्ट्स है इससे डायरेक्टली हार्ट में ब्लड नहीं लेके जा रहे हो। आप क्या कर रहे हो बेटा, पहले ब्लड को लेके जा रहे हो कहां, किडनी के पास। तो ऑर्गन और ऑर्गन के बीच का स्पेशल कनेक्शन हुआ, ऑर्गन्स और ऑर्गन के बीच का स्पेशल कनेक्शन हुआ, ऑर्गन और ऑर्गन के बीच का कनेक्शन हुआ। यहां से डायरेक्टली हार्ट में ब्लड नहीं गया, यहां से भी डायरेक्टली नहीं गया। और रीजन भी होता है बेटा, लोअर बॉडी पार्ट से पहले किडनी में ब्लड आ जाता है ताकि किडनी से कुछ इंप्योरिटीज को आप निकाल दो। ऑलरेडी इनके बॉडी में बेटा मिक्स सर्कुलेशन हो रहा है। सो लोअर बॉडी पार्ट्स से बेटा रीनल वेन, और ये क्या है बच्चों, अगेन जैसे वो हेपेटिक पोर्टल वेन थी, इसे बोलेंगे रीनल पोर्टल वेन, इसे क्या बोलेंगे, रीनल पोर्टल वेन। ठीक है जी, ये क्या है आपकी किडनी। आपको सिर्फ कनेक्शंस याद रखने हैं। Kidney, lower body parts, renal portal system, liver and GI tract, hepatic portal system. Again capillary network से शुरू, कैपिलरी नेटवर्क पे खत्म।
क्या मेरी बात समझ आ गई बेटा? क्या आपको पोर्टल सर्कुलेशन समझ में आ गया? यस एवरीबॉडी, मैं थोड़ा पानी पी लेती हूँ मेरे प्यारे प्यारे बच्चों। क्या आपको पोर्टल सर्कुलेशन समझ में आ गया? अरे भाई, आपको पोर्टल सर्कुलेशन समझ में आ गया? चलो बच्चों, अब बात करते हैं किसके बेटा, बात करते हैं इनके एक्सक्रीटरी सिस्टम की, ठीक है। इसको पॉज करके बेटा आप नोट कर लेना। बात करते हैं इनके एक्सक्रीटरी सिस्टम की। थोड़ा एक्सक्रीटरी सिस्टम का जो डायग्राम है NCERT में, थोड़ा इनके रिप्रोडक्टिव सिस्टम के साथ ही में बनाया हुआ है। मैं साथ के साथ भी आपको रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी पढ़ाऊंगी, तो समझते हुए चलते हैं, ठीक है। क्या होता है बेटा इनके एक्सक्रीटरी सिस्टम में? Of course well well developed excretory system है इनके पास, which consist of a pair of kidneys, a pair of kidneys, ureter, ठीक है, then urinary bladder, urinary bladder, of course जिसकी ओपनिंग भी आपको यूरिनरी ब्लैडर जो कि रेक्टम के वेंट्रल साइड पर लोकेटेड होता है, NCERT में दिया भी हुआ है, मैं आपको बताती हूँ। Ureter, kidneys, cloaca. So they have got बेटा pair of kidneys, a pair of ureter, a urinary bladder and a cloaca. देखो यूरेथ्रा की बात हम यहाँ पे नहीं करते, आपको पता है, आप अभी डायग्राम में भी देखोगे बेटा कि एक्चुअल में जो यूरिन होता है, जो गैमीट्स होते हैं, in case of male specifically, अभी मैं समझाऊंगी आपको, सबके लिए कॉमन चेम्बर आपने पढ़ाया हुआ है। इनफैक्ट जो आपका अनडाइजेस्टेड अनएब्जॉर्ब फूड था वो भी कहाँ पे आ रहा था बेटा, इसी क्लोइका के अंदर आ रहा था, इसी क्लोइका के अंदर आ रहा था, ठीक है। अब एक्सक्रीटरी सिस्टम की अगर मैं बात करूं और मैं सबसे पहले आपको समझाऊं किसके बारे में बेटा, किडनी। तो किडनी के बारे में NCERT ने बेटा इनके बारे में क्या कहा हुआ है, और मैं डायग्राम में भी आपको फिर दिखाऊंगी कि ऑफ कोर्स एक पेयर तो होती है dark red, dark red colour की होती है, located posteriorly in the body cavity, posterior side पर होती है, posteriorly in the body cavity, posteriorly in the body cavity बच्चों, on either side of the vertebral column, vertebral column के, वर्टिब्रल कॉलम के दोनों साइड्स पर होंगी, ठीक है, on either side of, on either side of vertebral column, ठीक है। बेटा हमारी किडनी में क्या होता है स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट, हमारी किडनी में क्या होता है structural and functional unit? Nephron. Nephron का दूसरा नाम क्या होता है? Uriniferous tubule. इनका भी स्ट्रक्चरल एंड फंक्शनल यूनिट क्या होता है? नेफ्रॉन। नेफ्रॉन का दूसरा नाम क्या होता है? Uriniferous tubule. So the structural and functional unit, the structural and functional unit and functional unit, इसको बोला आपने यूरिनिफेरस ट्यूब्यूल, यूरिनिफेरस ट्यूब्यूल्स। ठीक है, समझ में आ गई बच्चों बात। एक बार डायग्राम देखना, मेल और फीमेल में थोड़ा सा डिफरेंस है, मेल और फीमेल के में थोड़ा सा यूरेटर का डिफरेंस है बेटा, थोड़ा ध्यान से डायग्राम देखने की कोशिश करना। एक बार बेटा इस डायग्राम को ना ध्यान से देखते हैं, और मैंने मेल और फीमेल, क्योंकि बेटा रिप्रोडक्टिव और एक्सक्रीटरी साथ में ही आपको समझ में आ जाएगा, लिखवा भले ही मैं आपको अलग-अलग दूँगी। जैसे ये मैंने मेल का बनाया हुआ है, ये मैंने मेल का बेटा आपको दिखाया हुआ है सिस्टम, मैं बताती हूँ कैसे, और ये मैंने फीमेल वाला दिखाया हुआ है, ठीक है। दोनों को कंपेयर करते हुए पढ़ेंगे और रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी साथ के साथ समझते जाएँगे। It's going to be मक्खन clear to all of you, just listen to me very very carefully, और बारीक बेटा जो इनमें डिफरेंसेस उसको नोटिस करना। दोनों के पास मैंने बोला कि पेयर ऑफ किडनी है मैम, दोनों के पास मैंने बोला कि मैम यूरेटर है, दोनों के पास मैंने बोला मैम क्लोएका है, दोनों के पास मैंने बोला मैम ब्लैडर है। तो मैंने बेटा इसके और इसके केस में देखो ये चीज मैंने मेंशन की हुई है कि इसके और इसके केस में, और किडनी की, किडनी की तो प्रॉपर्टीज में हमने लिख ली कहाँ कहाँ प्रेजेंट है, स्ट्रक्चरल यूनिट को हमने बेटा structure and function uriniferous tubule या नेफ्रॉन हमने बोल दिया, ठीक है। बाकी दोनों में ये स्ट्रक्चर्स, बाकी जो चीजें वो कॉमन है, डिफरेंस कहाँ है, इस यूरेटर में थोड़ा सा डिफरेंस है जो मैं अभी आपको दिखाऊँगी। मैं पहले आपको ये सारी चीजें मेल और फीमेल दोनों में दिखा देती हूँ, मेल और फीमेल दोनों में दिखा देती हूँ। बेटा ये आपको मेल का सिस्टम नजर आ रहा है, ये जो डार्क रेड कलर के स्ट्रक्चर्स मैंने बना रखे हैं, दिस मैंने दिखा रखा है किडनी। ये जो आपको बेटा किडनी के ऊपर वाले एंटीरियर सरफेस पर ये जो स्ट्रक्चर्स नजर आ रहे हैं, दिस इज कॉल्ड एज बेटा टेस्टिस। और ये जो मैंने दिखा रखा है बेटा, दिस इज कॉल्ड एज बच्चों क्लोएका। और ये जो मैंने दिखा रखा है बेटा, this is a thin walled urinary bladder, जो आपके मेल और फीमेल दोनों के केस में थिन वॉल्ड होती है और रेक्टम के वेंट्रल साइड पर होती है, NCERT में दिया हुआ है। ये मैंने टेस्टिस दिखाया हुआ है किडनी के, जस्ट किडनी के साथ में बेटा ये अटैच्ड होती है with the folds of peritoneum, peritoneum, double fold of peritoneum, body wall के डबल फोल्ड ऑफ पेरिटोनियम से अटैच होती है, जिसे मीजोर्कियम कहते हैं। Mesorchium is the fold of peritoneum, जिसकी मदद से किडनीज, अ, के साथ में आपके टेस्टिस जो होते हैं frog के केस में वो अटैच्ड होते हैं। मैं दिखाऊँगी इन दोनों के बीच का फंक्शनल कनेक्शन भी होता है बच्चों, जो मैं आपको दिखाऊँगी। तो आपको किडनी दिख गई, क्लोएका दिख गया, ब्लैडर दिख गया। यूरेटर मैंने अभी दिखाया नहीं है क्योंकि यूरेटर में डिफरेंस होता है दोनों के केस में, इसलिए वो मैंने अभी दिखाया नहीं है। फीमेल के केस में एक बार चेक करो बच्चों, ये जो मैंने हरे रंग का बनाया हुआ है ये इससे अटैच्ड नहीं होती बेटा, इसका कोई भी किडनी से फंक्शनल अटैचमेंट नहीं होता। NCERT का डायग्राम भी मैं तुम्हें दिखाऊँगी, जस्ट इस पोजीशन पे प्रेजेंट है, इसीलिए बेसिकली हमने यहाँ पे ये बनाया हुआ है। This is ovary, this is बेटा क्या, this is your oviduct, this is oviduct, ठीक है। किडनी दिखाया मैंने नहीं, this is kidney, ठीक है, this is बेटा क्लोएका, उसके केस में भी था कॉमन चेम्बर, जहाँ यूरिन भी आएगा, जहाँ अनडाइजेस्टेड अनअब्सॉर्ब फूड भी आएगा, जहाँ गैमीट्स भी आएँगे, ठीक है। And this is the bladder, this is the bladder. अब देखो ये कुछ बेसिक चीजें जो मेल और फीमेल के केस में आपको रिप्रोडक्टिव सिस्टम और एक्सक्रीटरी सिस्टम जो दिख रहा है कुछ ऐसा सा दिख रहा है, ठीक है। अब क्योंकि मैं एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात करूँ तो एक्सक्रीटरी सिस्टम पे आओ। मेल के केस में बेटा किडनी से जो यूरेटर निकलती है, क्या निकलती है बेटा? यूरेटर निकलती है, जरा ध्यान देना, ये तो फीमेल, फीमेल का है। मेल के केस में किडनी से जो क्या निकलती है मेरे बच्चे, यूरेटर निकलती है मैम। वो यूरेटर जो होती है उसी यूरेटर को मैम क्या बोलते हैं, यूरिनोजेनाइटल डक्ट। उसी यूरेटर को मैम क्या बोलते हैं, यूरिनोजेनाइटल डक्ट। बेटा यूरिनोजेनाइटल मतलब होता है एक ऐसा डक्ट जो यूरिन और जेनाइटल मतलब गैमीट को भी कैरी करे। कॉमन एक डक्ट जो यूरिन और गैमीट दोनों को कैरी करती हो। आप में से कई बच्चे होंगे जिन्होंने शायद ह्यूमन इलेवेंथ के बच्चे होंगे जिन्होंने ह्यूमन रिप्रोडक्शन अभी तक नहीं पढ़ा है, काफी सारे ड्रॉपर पढ़ रहे होंगे या ट्वेल्थ के बच्चे पढ़ रहे होंगे जिन्होंने ह्यूमन रिप्रोडक्शन पढ़ा हुआ है, तो उनको पता होगा कि मेल्स में, ह्यूमन मेल्स में यूरेथ्रा होती है बेटा, जो मेल के केस में कॉमन डक्ट होती है, but one at a time sperm आएगा या तो यूरिन आएगा, यूरेथ्रा होती है। यहाँ यूरेटर की बात कर रही हूं, जब NEET में इसमें से सवाल आते थे तो इस पर्टिकुलर जगह से क्वेश्चन आया हुआ था। यूरेथ्रा नहीं बेटा, यहाँ यूरेथ्रा का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। यहाँ किडनी से जो ये मैम डक्ट निकली ना, यहाँ किडनी से जो मैम ये डक्ट निकली ना, जिसे हम क्या बोलते हैं मैम, जिसे हम बोलते हैं यूरेटर, ये मेल के केस में, मेल के केस में only this is going to act as a urinogenital duct, female के केस में नहीं है। पर मैम ये यूरेटर जो किडनी से निकली ये कॉमन डक्ट की तरह काम कैसे कर रही है? इसमें से मैम स्पर्म और यूरिन दोनों कैसे मैम पास हो रहे हैं? तो पहले मैं आपको लिख देती हूं, कॉल्ड एज, स्टार मार्क कर लेना बेटा इसे, यूरिनोजेनाइटल डक्ट। इसे यूरिनोजेनाइटल डक्ट क्यों बोला? कैरी स्पर्म प्लस यूरिन। और कहां लेके जा रही है स्पर्म और यूरिन को बेटा? लेके तो जा रही है इसी क्लोइका के अंदर, इसी क्लोइका के अंदर। पहले मैं ब्लैडर के बारे में भी एक दो बातें लिख देती हूँ जो मेल फीमेल के लिए वैसे कॉमन है। थिन वॉल्ड, पोस्टीरियर, पोस्टीरियर नहीं, वेंट्रल टू द रेक्टम, बेटा ये याद रखना NCERT की लाइन है, वेंट्रल टू दी रेक्टम।
ठीक है जी, ठीक है। अब मैं आपको बताती हूँ ये कैसे बेटा एक्ट कर रहा है यूरिनोजेनाइटल डक्ट, ठीक है। आपको किडनी दिख गई, आपको यूरेटर दिख गया, आपको क्लोइका दिख गया, आपको ब्लैडर दिख गया, एक्सक्रीटरी सिस्टम खत्म, इससे ज्यादा कुछ एक्सक्रीटरी सिस्टम है नहीं। एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट इनका क्या होता है वो मैं अभी आपको बता देती हूँ। फिलहाल तुम रिप्रोडक्टिव सिस्टम में भी थोड़ा सा आओ, जो आपको यहीं से समझना है, यहीं से समझना है, क्योंकि मेल के केस में किडनी और टेस्टिस के बीच का कनेक्शन होता है। अच्छा, टेस्टिस तो अटैच हो गई मैम आपके, अम, किडनी के एंटीरियर पार्ट के साथ में with the help of fold of peritoneum, जिसे मीजोर्कियम बोलते हैं। ओवरी ऐसे कनेक्टेड नहीं होती, किडनी पेरिटोनियम से कनेक्टेड होती है मीजोर्कियम की मदद से। और बेटा ह्यूमंस के केस में भी ना आप पढ़ते हो about some duct called as vasa efferentia, जो ह्यूमन के केस में भी 10 से 12 वासा एफरेंशिया होती है, जो स्पर्म को किडनी, अ, स्पर्म को टेस्टिस से बाहर कैरी करती है। ह्यूमंस के केस में भी आप पढ़ते हो, ह्यूमंस में तो बहुत सारी चीजें होती है, बट वासा एफरेंशिया के बारे में आप पढ़ते हो कि 10 से 12 वासा एफरेंशिया होती है जो स्पर्म को टेस्टिस से बाहर लेके जाने का काम करती है। देखो यहाँ पे भी करती है, देखो यहाँ से भी बेटा वासा एफरेंशिया निकलती है मैम 10 से 12 टेस्टिस से। अब 10 से 12 तो मैं नहीं बना सकती, 10 से 12, 10 से 12, these are the vasa efferentia जो आपके मैम स्पर्म को टेस्टिस से लेके जाएगी। तो पहले मैं इसको लेबल करती हूँ, these are vasa efferentia. Flow chart लिखवा दूँगी जब मैं आपको मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम लिखवाऊँगी अभी। 10 से 12 वासा एफरेंशिया, ठीक है। अब बेटा वासा एफरेंशिया और स्पर्म को लेके कहाँ जाती है, पूरा मुद्दा बेटा उसी चीज का है। बेटा रेड के अंदर ब्लैक दिखेगा, रेड के अंदर ब्लैक तो दिख जाएगा पर बेटा मर्ज हो जाएगा, तो मैं व्हाइट से बना देती हूँ, अभी व्हाइट से बनाती हूँ। तो यहाँ बेटा आपको ना कैनाल दिखती है, जो कैनाल कहलाती है बीडर्स कैनाल, जो कैनाल कहलाती है बेटा बीडर्स कैनाल, ठीक है, जो कैनाल कहलाती है बीडर्स कैनाल। इस बीडर्स कैनाल से भी सवाल आया हुआ है बच्चों। और आप देखोगे जैसे ये जो मैंने बेटा व्हाइट कलर से ये जो डक्ट दिखाई है ना, इसे समझने की कोशिश करना, this is Bidder's canal. Bidder's canal कहाँ है मैम? किडनी के अंदर। किसमें है, मेल में या फीमेल में? सिर्फ और सिर्फ मेल में। बिडर्स कैनाल किधर है? किडनी के अंदर। किसमें है? मेल के केस में। जो स्पर्म मैम वासा एफरेंशिया से बनते हैं ना, वो स्पर्म इसी बिडर्स कैनाल के अंदर चले जाते हैं। और बिडर्स कैनाल किससे कनेक्टेड है मैम? यूरेटर से। देख पा रहे हो ना ये हरा रंग किससे कनेक्टेड है मैम? इस व्हाइट कलर के बिडर्स कैनाल से। तो यहाँ से स्पर्म कहाँ चला जाता है मैम? इस यूरेटर के अंदर। तो ऑफ कोर्स, और अंदर बेटा यूरिनीफेरस ट्यूब्यूल तो किडनी में है ही, नेफ्रॉन तो किडनी के अंदर है ही जिसमें यूरिन बन रहा है बेटा। तो ऑफ कोर्स यूरिन तो पास आउट होगी ही इस यूरेटर में से, क्योंकि किडनी के अंदर वो स्ट्रक्चर तो है ही। फिलहाल मैंने तुम्हें दिखाया कि किडनी के अंदर मैम टेस्टिस और किडनी का भी एक फंक्शनल कनेक्शन है, किडनी और टेस्टिस का भी एक कनेक्शन है बेसिकली इंटरनली। और वो कनेक्शन जो होता है बेटा वासा एफरेंशिया और बिडर्स कैनाल के बीच में है, और वासा एफरेंशिया 10 से 12, जहां से बेटा स्पर्म बिडर्स कैनाल के अंदर आएगी, बिडर्स कैनाल से ureter, that is why ureter is a common urinogenital duct. Cloaca के अंदर बेटा ओपन हो रही है। समझ में आ गई बच्चों बात? और इसी क्लोइका के अंदर बेटा कॉमन चेंबर है, इसी के अंदर जीआई ट्रैक्ट भी ओपन हो रहा होगा। समझ में आ गई मेरे प्यारे प्यारे जगसीनारे बच्चों? यस, इसके बारे में भी लिख देते हैं, अटैच्ड टू, अटैच्ड, यही रिप्रोडक्टिव सिस्टम का भी डायग्राम है, अलग से कुछ नहीं है। Attached anteriorly to kidney by folds of peritoneum, double folds होती है बच्चों, इसे हम बोलते हैं मीजोर्कियम, याद रखना है। समझ में आ गई बात? इसको बेटा पॉज करके नोट कर लो। मैं फीमेल का एक बार आपको दिखा देती हूँ। फीमेल के केस में ऐसा कुछ नहीं है बेटा, फीमेल में ओवरी का मामला अलग है और बेटा यूरिन का मामला अलग है, इनको एक दूसरे से कोई मतलब नहीं है। देखो आपके किडनी के अंदर बेटा यूरिन बन रहा है, यूरिन को कैरी करके ये डक्ट लेके आ रही है, this is ureter, this is called ureter. Ureter अपना बेटा अलग से क्लोइका के अंदर खुल रही है, यूरेटर बेटा अपना अलग से क्लोइका के अंदर खुल रही है, और ये है ओवरी। ओवरी के अंदर गैमीट बनेगा, ओवरी के अंदर ओवा बनेगा। एक बार में बेटा जो मे फीमेल FROG होती है 2500 से 3000 ओवा एक बारी में रिलीज करती है। जब मेल FROG ऑफ कोर्स अपने कॉप्यूलेटरी स्ट्रक्चर्स की मदद से फीमेल फीमेल बॉडी को होल्ड करता है during the copulation process, sexual intercourse. And बेटा फीमेल uh, एक बारी में ही 2500 से 3000 ओवा रिलीज करती है। उनके पानी के अंदर बेटा फर्टिलाइजेशन होता है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, ये मैं आगे आपको बताऊंगी। बट खैर बेटा ओवरी के अंदर जो ओवा बन रहे होते हैं बेटा, वो ओवा जो होता है वो इस oviduct, this is what, this is the oviduct, ये ओविडक्ट उसे कलेक्ट करती है। ओविडक्ट अलग है इनके केस में, ओविडक्ट अलग है बेटा। ओविडक्ट ने देखो ओवा कलेक्ट किया, ओविडक्ट की ओपनिंग भी आपको क्लोइका के अंदर दिख रही है, यूरेटर की ओपनिंग भी आपको क्लोइका के अंदर दिख रही है, दोनों की ओपनिंग अलग अलग है। इसका इससे कोई लेना देना नहीं है बेटा, कॉमन वॉमन कुछ नहीं है। क्या मेरी बात समझ गए? क्या मेरी बात समझ गए? मैं यहीं पे बेटा नोट डाल के लिख दे रही हूं, ureter and oviduct, ureter and oviduct has separate openings, has separate openings, इनका एक दूसरे के साथ में कोई लेना देना मेरे बच्चों नहीं है। Done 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 done. Bladder तो बेटा इनके केस में भी वही है, थिन वॉल्ड, एक ही बात थी, कॉमन बात थी, बट कहीं आपको ये ना लगे कि वो उसके लिए वेंट्रल टू द रेक्टम।
बस यूरेटर यूरेटर का फर्क है बेटा मेल और फीमेल में, that's all. And बेटा वहां पे भी इसके ऊपर ऐसे फैट बॉडीज कुछ दिखा रखी होगी, जैसे बेटा हमारे भी तो विसरल ऑर्गन्स के अराउंड फैट बॉडीज होती है ना, तो इनके भी यहाँ पे ऐसे कुछ स्ट्रक्चर्स दिखा रखे होंगे। These are the fat bodies, cushion की तरह काम करना, शॉक एब्जॉर्बर की तरह काम करना। यहाँ पे भी फैट बॉडीज, वहां पे भी फैट बॉडीज दिखा दो। डन। कुछ यहाँ पे भी फैट बॉडीज दिखा दो। I hope तुम्हें समझ आ गया होगा बच्चों। मैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी दिखा देती हूँ तुम्हें। रिप्रोडक्टिव सिस्टम का भी एक फ्लो चार्ट बना लेते हैं। रिप्रोडक्टिव सिस्टम का भी एक बार फ्लो चार्ट बना लेते हैं। डन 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 डन, ठीक है, नोट कर लिया बेटा। यही डायग्राम है, यही डायग्राम आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, यही डायग्राम आपके बेटा देखो एक्सक्रीटरी सिस्टम में भी दिखेगा। This, this is what, this is testis, ये वासा एफरेंशिया दिखा रखा है, ये एड्रिनल ग्लैंड दिखा रखा है बेटा। किडनी के वेंट्रल साइड पर एक एड्रिनल ग्लैंड दिखा रखा है लंबा सा, ठीक है। आप भी किसी एक किडनी पे दिखा सकते हो एड्रिनल ग्लैंड, जैसे कि आप यहाँ पे दिखा दो तो ये एड्रिनल ग्लैंड उसके वेंट्रल साइड पर होता है इस तरीके से। दोनों में दिखा दूंगी, फिर बिडर्स कैनाल कैसे दिखा पाऊंगी, है ना। तो बिडर्स कैनाल क्योंकि दिखा नहीं पाऊंगी इसलिए एक ही किडनी में दिखा देती हूँ। This is adrenal gland, ये वेंट्रल साइड पर होता है इनके किडनी के, ठीक है। हमारा जस्ट अबव the kidney होता है, ये एड्रिनल ग्लैंड है इनका। Fat bodies, this is ovary, this is oviduct, this is female का। देखो ओवीडक्ट की अपनी अलग ओपनिंग है और बेटा आपके यूरेटर की अपनी अलग ओपनिंग है। This is the, uh, क्या बोलते हैं, यूरिनरी ब्लैडर। आप, uh, ये मेल का केस है। Fat bodies, testis, vasa efferentia, Bidder's canal, Bidder's canal, urinogenital duct, ureter को ही यूरिनोजेनाइटल, अलग से नहीं है यूरेटर, यूरिनोजेनाइटल डक्ट ही है। क्लोइका, क्लोइका की opening cloacal aperture, this is बेटा the urinary bladder, this is located ventral to the rectum. Done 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 done. एक बार बेटा इनका एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट लिख लो, that's all. Then excretory system इनका कंप्लीट हो जाएगा, फिर रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आपको आगे बढ़ते हुए चलेंगे, ठीक है। तो एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट अपना क्या होता है बेटा, यूरिया। एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट अपना क्या होता है, यूरिया। ये आपने एक्सक्रीटरी सिस्टम में भी पढ़ा होगा। टेरिस्ट्रियल एम्फीबियंस यूरियोटेलिक होते हैं। टेरिस्ट्रियल एम्फीबियंस यानी कि frog धरती पे रह रहा है, यूरियोटेलिक। यूरियोटेलिक का मतलब urea is the excretory product that it eliminates. जब कॉकरोच पढ़ते हैं तो हम उसका यूरिक एसिड बताते हैं excretory product, this is urea, ये याद रखना है, ठीक है। रिप्रोडक्टिव सिस्टम आप ऑलरेडी देख चुके हो, टेस्टिस और किडनी का कनेक्शन होता है, ओवरी और टेस्टिस का, ओवरी और किडनी का कोई कनेक्शन नहीं होता है, ठीक है, ये आप ऑलरेडी देख चुके हो। फिर भी बेटा हम एज पर NCERT भी एक बार एक फ्लो चार्ट बना लेते हैं। A pair of yellowish ovoid testis होता है बेटा जिसमें स्पर्म्स बनते हैं।
जिनमें स्पर्म्स बनते हैं। ये टेस्टिस बेटा किससे कनेक्टेड होता है? मीजोर्कियम से ये कनेक्टेड होता है, fold of peritoneum, double fold of peritoneum. Mesorchium की मदद से ये किडनी से अटैच्ड होता है। ऑफ कोर्स यहाँ पे तो ओवरी और इसके केस में अंदर से भी कोई कनेक्शन नहीं है। टेस्टिस से निकलते हैं मैम 10 से 12 वाजा एफरेंशिया, ये चीज मैं आपको डायग्राम में दिखा चुकी हूँ। 10 से 12 वासा एफरेंशिया मेरे प्यारे प्यारे जग से न्यारे बच्चों निकलते हैं। वासा एफरेंशिया कहाँ स्पर्म को लेके जाएंगे? बिडर्स कैनाल, तभी तो ये कनेक्टेड है, यहाँ पे तो कोई कनेक्शन ही नहीं है। बिडर्स कैनाल, बिडर्स कैनाल से मैम वो स्पर्म्स कहाँ जाएंगे? यूरिनोजेनाइटल डक्ट, यूरिनोजेनाइटल डक्ट, और यूरिनोजेनाइटल डक्ट से मैम वो जाएंगे कहाँ? क्लोइका के अंदर। और यहाँ पे यूरेथ्रा का तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। यहाँ बात करेंगे क्लोइकल अपर्चर, यहाँ बात करेंगे cloacal aperture. Done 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 done, yes that's all. ये सेम चीज तो बेटा अभी अभी हमने देखी थी, ये सेम चीज तो अभी अभी हमने डायग्राम में देखी थी। फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में pair of ovary, ovary, okay, ovary से निकलता है बेटा जी oviduct, separate opening, no urinogenital duct, oviduct into cloaca, cloaca से cloacal aperture. Done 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 बेटा, इजी और नॉट, इजी और नॉट। यहां पे मैं एक चीज लिख देती हूं, no functional connection, no functional connection between ovary, between ovary and kidney, कोई फंक्शनल कनेक्शन नहीं होता ओवरी और किडनी के बीच में। डन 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 डन। एक पॉइंट वो जो बेटा था ना वो भी एक बारी नोट कर लेते हैं, क्या एक बारी में वो कितने एग्स को बेटा रिलीज करती है, कितने ओवा को रिलीज करती है, अगेन NCERT में दिया हुआ है, तो एक नोट डाल के हम लिख लेते हैं बेटा कि at a time, at a time, एक समय पर बेटा अप्रोक्सीमेटली 2500 टू 3000 ओवा बेटा, इमेजिन एक बारी में 2500 से 3000 ova is released by, is released by the female frog, is released by the female frog. एक बारी में बेटा इतने, आ, आ, एक ओवा को ये रिलीज करती है। एंड ऑब्वियस सी बात है बॉडी के बाहर ही बेटा फर्टिलाइजेशन होगी, बॉडी के बाहर ही स्पर्म और ओवा का फ्यूजन होगा, यानी कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है। Fertilization outside the body, that is external fertilization. In fact बेटा डेवलपमेंट जो होता है इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, डेवलपमेंट जो होता है इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि इनका टैडपोल लार्वा है, तो इनडायरेक्ट मतलब टैडपोल लार्वा जो मछली जैसा दिखता है, पूंछ होती है, टैडपोल टेल होती है, tadpole larva converts into, converts into the adult frog, the adult frog by metamorphosis, by metamorphosis, change in the morphology, metamorphosis, ये जो कन्वर्जन होता है प्रोसेस को बोलते हैं मेटामॉर्फोसिस। तो इसमें बेटा थायराइड हार्मोन्स भी हेल्प करते हैं, तो इनके पास वेल ऑर्गेनाइज्ड वैसे कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन का सिस्टम है, नर्वस सिस्टम है, केमिकल सिस्टम है, जो मैं अभी आपको बताऊँगी भी। तो टैडपोल लार्वा का कन्वर्जन होता है बेटा इनटू एडल्ट मैच्योर frog. इसमें भी थायराइड हार्मोन्स हेल्प करते हैं। आप देखोगे ह्यूमंस के केस में भी जो थायराइड हार्मोन्स होते हैं ना बेटा, वो टिश्यू डिफरेंशिएशन में हेल्प करते हैं। इनका भी कन्वर्जन बेटा इसकी मदद से होता है, मेटामॉर्फोसिस। ये वाला पॉइंट हो गया। अब बेटा रिप्रोडक्टिव सिस्टम आपका एक्चुअल में फिनिश हुआ। अब हम कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन की बात करते हैं। वेल डेवलप्ड है बेटा इनके पास, वेल ऑर्गेनाइज्ड है वैसे इनके पास, no doubt about it, well organised. अगर मैं बेटा इनकी बात करूँ तो हार्मोनल एक सिस्टम है वेल ऑर्गेनाइज्ड, एक है बेटा हार्मोनल सिस्टम ऑफ कोर्स, जो अलग-अलग हार्मोन्स प्रोड्यूस होंगे जिस सिस्टम से, वो है आपका एंडोक्राइन सिस्टम। तो कुछ वेल डेवलप्ड ग्लैंड्स इसके पास हैं। एंड न्यूरल सिस्टम में जैसे बेटा नर्वस सिस्टम हमारा डिवाइडेड होता है into central nervous system that is CNS, central nervous system that is CNS, and बेटा peripheral nervous system this is PNS. हमारे पास भी तो ऐसा ही है, central nervous system and peripheral nervous system. इनके पास भी वैसा ही है बेटा, central nervous system and peripheral nervous system. हमारे पास भी बेटा central nervous system divided into brain and spinal cord, इनके पास भी बेटा वैसा ही है। तो मैं थोड़ा ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के बारे में भी बता दूँगी। जैसे हमारा स्पाइनल कॉर्ड वर्टिब्रल कॉलम के अंदर प्रोटेक्टेड है, इनका भी वैसे ही है बेटा, बिल्कुल ऑलमोस्ट। आप कंपेयर करके पढ़ोगे ना, आप कंपेयर करके पढ़ोगे तो आपको याद रखने में आसानी होगी। अभी आपको मैं ब्रेन के भी पार्ट्स बताती हूँ, अपने से कंपेयर करना। इसको मैं अलग से अभी डिस्कस करती हूँ बेटा डिटेल में, ब्रेन स्पाइनल कॉर्ड को। Peripheral nervous system just like us, somatic, हमारे में भी है सोमैटिक नर्वस सिस्टम, and autonomic nervous system same. हमारे में भी autonomic nervous system is further classified into sympathetic nervous system and parasympathetic nervous system. इनके केस में भी वही sympathetic nervous system and parasympathetic nervous system, इनके केस में भी वही सेम बात है मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, ठीक है। डन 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 डन, ठीक है। बस मुझे ब्रेन की थोड़ी सी क्लासिफिकेशन आपको बतानी है, बाकी नर्वस सिस्टम इतना ही है, ठीक है। हार्मोन्स है तो हार्मोन्स के लिए बेटा इनके पास कुछ ग्लैंड्स होंगी, कुछ ग्लैंड्स होती है इनके पास वेल ऑर्गेनाइज्ड, जिनमें आपको दिखती है बेटा इनके पास पिट्यूटरी ग्लैंड, इनका डेवलप्ड होता है पिट्यूटरी ग्लैंड, इनके पास होती है पीनियल ग्लैंड, इनके पास होती है बेटा थायराइड ग्लैंड, थायरोक्सिन हार्मोन जैसे कि मैंने आपसे कहा, parathyroid gland, parathyroid gland, thymus gland, ठीक है, पैंक्रियाटिक आइलेट्स, बेटा हमारे पास होती है pancreatic islets, islet of Langerhans याद आ रहा है, आइलेट्स ऑफ लैंगरहैन याद आ रहा है हमारा endocrine part, islets of Langerhans, exocrine part को आप बोलते हैं सेल्स ऑफ एसिनाइन। हमारा डाइजेशन तो खैर उड़ा ही दिया है बेटा, पर थोड़ा बहुत शायद आइलेट्स याद आ रहा हो। एड्रीनल ग्लैंड, समझ आ रही है मेरे प्यारे प्यारे जग से न्यारे बच्चों? यस। अपने से बेटा कंपेयर करके पढ़ोगे तो आपको ना चीजें कंपेरेटिवली याद रहेगी, मेरी बात समझ रहे हो? हमने इनके कुछ ग्लैंड्स लिखे बेटा और नर्वस सिस्टम लिखा। अब मैं थोड़ा सा आपको ब्रेन के बारे में बेटा इनके थोड़ा सा बता देती हूँ। अच्छा ब्रेन बेटा एक चीज और, गोनाड्स तो बेटा छूट गया ना, गोनाड्स भी लिख लेते हैं, टेस्टिस और ओवरीज भी तो है इनके पास, है ना। तो let us write gonads too, testis as well as ovaries. Female के केस में ओवरी, मेल के केस में टेस्टिस, ठीक है। मैं ब्रेन की बात करूं तो जैसे वर्टिब्रल कॉलम बेटा प्रोटेक्ट कर रहा है स्पाइनल कॉर्ड को, brain is protected inside the cranium. हमारे केस में भी तो बेटा ब्रेन बॉक्स होता है, इनके केस में भी बेटा ब्रेन बॉक्स होता है। This is the brain box, this is the cranium, protection के लिए ब्रेन के। हमारे पास भी होता है ma'am fore brain, mid brain and hind brain. इनके पास भी होता है fore brain, mid brain, hind brain. Compare करते जाना। हाइंड ब्रेन में इनके पास है <clears throat> cerebellum and medulla. जैसे हमारा मेड्यूला स्पाइनल कॉर्ड से कनेक्टेड होता है, और एक ओपनिंग, स्कल में एक ओपनिंग होती है जिसे बोलते हैं फोरामेन मैग्नम, ह्यूमंस के केस में भी होता है। तो ब्रेन का जो लास्ट पार्ट है मेड्यूला, वो फोरामेन मैग्नम से पास होता है और नीचे की स्पाइनल कॉर्ड से कनेक्टेड होता है। तो नीचे जाने के लिए उसे उस ओपनिंग की जरूरत होती है जिसे फोरामेन मैग्नम कहते हैं। तो हम मेड्यूला, हमारे केस में भी मेड्यूला करता है बेटा, हम लिखते हैं passes through It passes through the large opening, it passes through the opening in the skull, it passes through the opening in the skull, जिसे आप क्या बोलते हो बेटा? फोरामेन मैग्नम। फोरामेन मतलब ही ओपनिंग, मैग्नम मतलब लार्ज ओपनिंग। उससे पास होगा तभी तो नीचे जाके बेटा किससे कनेक्टेड होगा? स्पाइनल कॉर्ड से। It passes through the foramen magnum to connect to, to connect to spinal cord. ठीक है, hind brain done, cerebellum, medulla, medulla connected to spinal cord. Mid brain हमारे केस में क्या बोलते हो? कॉर्पोरा क्वाड्रीजेमिना। अगर किसी ने ह्यूमन ब्रेन पढ़ा है तो उसको याद आ रहा होगा corpora quadrigemina. Superior colliculi, inferior colliculi होते हैं हमारे केस में। इनके केस में आप बोलोगे ऑप्टिक लोब्स होते हैं इनके। Mid brain is connected with the optic, is associated with optic lobes. Fore brain की अगर मैं बात करूं बेटा तो इनके फोर ब्रेन में आप ऐसे याद रखो, पेयर्ड सेरिब्रल, ये है cerebral not Bella, that is cerebellum, this is cerebrum. ठीक है, हमारे पास भी सेरिब्रल हेमिस्फीयर्स होते हैं लेफ्ट एंड राइट, इनके पास भी पेयर्ड सेरिब्रल हेमिस्फीयर्स हैं बेटा, सेरिब्रल हेमिस्फीयर्स है बेटा। इनके पास ऑल्फैक्टरी लोब्स है, अपने पास भी होते हैं ऑल्फैक्टरी लोब्स। इनके पास अनपेयर्ड, अनपेयर्ड डायनसेफेलॉन है बेटा। क्या अपने पास भी डायनसेफेलॉन होता है? याद करो, अपने पास भी डायनसेफेलॉन होता है, अपने पास भी डायनसेफेलॉन होता है, अपने पास डायनसेफेलॉन, सॉरी आप नोट करो बेटा, मैं साइड हो जाती हूँ। तो एग्जैक्टली बेटा paired cerebral hemisphere, olfactory lobes and बेटा अनपेयर्ड डायनसेफेलॉन। मिड ब्रेन में बेटा इनके पास ऑप्टिक लोब्स, अगेन बेटा लिख सकते हो पेयर्ड ऑप्टिक लोब्स। और बेटा हाइंड ब्रेन में इनके पास हो गया cerebellum, this is cerebellum, that is cerebral, cerebral, okay. Cerebellum, medulla, medulla connected with the beta spinal cord passing through that foramen magnum large opening. So brain is beta done. इनके पास ये NCERT में शायद दिया नहीं हुआ है, आप एक बार चेक कर लेना, आप नोट डाल के लिख सकते हो। 10 pair of cranial nerves, 10 pair of spinal nerves. Cranium brain से निकलती है, क्रेनियल नर्व्स होती हैं वो, स्पाइनल कॉर्ड से निकलती है, स्पाइनल नर्व्स कहलाती है, दोनों 10 पेयर होती हैं। आप नोट डाल के इसे लिख लो, अगर आपके NCERT में नहीं दिया हुआ है बेटा आप टोटली इसे इग्नोर कर सकते हो, ठीक है। इनके पास ब्रेन से निकलने वाली 10 पेयर क्रेनियल नर्व्स, एंड बेटा इनके पास स्पाइनल कॉर्ड से निकलने वाली ten pair spinal nerves. Done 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 done, yes done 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 done. Next बेटा हमें क्या बात करनी है, नेक्स्ट हमें बात करनी है अबाउट द सेंसरी स्ट्रक्चर्स। हमारे पास भी सेंसरी स्ट्रक्चर्स होते हैं, कुछ टेस्ट के लिए होते हैं, कुछ विजन के लिए होते हैं, आ, कुछ स्मेल के लिए होते हैं, कुछ हियरिंग के लिए होते हैं, बैलेंसिंग के लिए होते हैं। इनके पास भी होते हैं बेटा सेंसरी पैपिले, टच के रिसेप्टर्स, ठीक है, टेस्ट के लिए टेस्ट बड्स, स्मेल या ऑल्फैक्शन के लिए नेजल एपिथेलियम नाक में होगी, विजन के लिए सिंपल आईज, सिंपल आईज है बेटा, ये ऑर्बिट के अंदर लोकेटेड होती है, जैसे हमारे स्कल में बेटा ऑर्बिट्स होते हैं ना, स्पेस होती है जिनके अंदर आई लोकेटेड होता है, तो located in orbit of skull, orbit of skull, वैसे ही इनके पास भी बेटा ये ऑर्बिट के अंदर लोकेटेड होती है, ठीक है। Tympanum with internal ear, of course ये किस लिए है, hearing and balancing, hearing and balancing. Internal ear इनका भी बैलेंसिंग करता है जैसे बेटा हमारा करता है, लेकिन हमारे पास ईयर पिन्ना है, ऑडिटरी कैनाल, इनके पास टिम्पैनम, आपको मैं स्टार्टिंग में बता चुकी हूँ। अच्छा, मैंने यहाँ पे एक पॉइंट लिखा हुआ है बेटा कि ये जो है ना सेंसरी पैपिले, टेस्ट बड्स और नेजल एपिथेलियम, ये सेल्यूलर एग्रीगेशंस होती है अराउंड द नर्व एंडिंग्स, मतलब कि बहुत ही सिंपल स्ट्रक्चर है, बहुत वेल डेवलप्ड नहीं है। एक्चुअल में आई और tympanum with internal ear, this is actually the well organised as compare to the above three. ये ज्यादा वेल ऑर्गेनाइज्ड स्ट्रक्चर्स होती है सेंसरी स्ट्रक्चर्स की अगर मैं बात करूं, ठीक है। So eyes and tympanum is more well organised, sensory papillae, taste buds and nasal epithelium जो होती है ये सेल्यूलर एग्रीगेशंस होती है विद द नर्व एंडिंग। बस लास्ट चीज बेटा एक बार देख लेते हैं, तीन चार लाइन जो NCERT में इसके इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस के बारे में लिखी, लिखी हुई है, जो मैंने आपको बताया भी। इंसेक्ट खाते हैं भाई, हमारे क्रॉप को बचाते हैं, ठीक है, इंसेक्ट खा लेते हैं, हमारे क्रॉप को बचाते हैं। फूड चेन का, फूड वेब का, वेब का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट, एक इंपॉर्टेंट कड़ी है आपके फूड चेन फूड वेब की। और इनकी जो हाइंड लेग्स होती है मस्कुलर होती है, तो उससे भी इंसान खाता है, इंसान तो सब कुछ खाता है बच्चों, तो वही उसको एज अ फूड यूज करते हैं। Beneficial for mankind, they eat insects, they protect the crops, ecological balance maintain करते हैं क्योंकि वो इंपॉर्टेंट लिंक है फूड चेन का, फूड वेब का। मस्कुलर लेग्स को बेटा यूज किया जाता है as a food by man. तो बस ये सारे इसके इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस NCERT में दिए हुए हैं। I hope आप लोगों को सारे सिस्टम्स बेटा बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे, ठीक है।
क्योंकि पहली बार पढ़ते हो कई सारे बच्चों ने, क्योंकि नया टॉपिक ऐड हुआ है, पहली बार पढ़ते हो तो ऐसा लगता है कि it's difficult, but I am sure कि एक बार इसको देखोगे फिर NCERT को रीड करोगे तो आपको डिफिकल्ट नहीं लगना चाहिए बच्चों। मुझे कमेंट्स में बताना if you really enjoyed and understood the lecture well. NCERT को एक बार पढ़ लेना फिर मुझे बताना, ठीक है। कुछ डायग्राम्स हमने इसीलिए बनाए सो दैट हमारी NCERT की अंडरस्टैंडिंग इजी हो जाए। सो आई एम श्योर आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, आप इसको जरूर पढ़ के जाना बिकॉज NEET एग्जाम के लिए हॉट टॉपिक बेटा ये है, ठीक है। Thank you very very much बच्चों, all the very best, best, see you all super soon, thank you.